हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। तो मेरा नाम है आकाश कुमार और स्वागत करता हूं मैं आप सभी के अपने चैनल Carewell pharma में। तो आज से हम फाइनली स्टार्ट कर रहे हैं अपने pharmaceutical analysis के यूनिट वन को, और ये हमारी एक वन वीडियो शॉर्ट है। इसका मतलब क्या है कि आपको इस एक ही वीडियो में यूनिट वन को कंप्लीटली कवर कर दिया जाएगा। अब क्वेश्चन आता है कि इसकी पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी, तो इसकी पीडीएफ आपको Crash Course के अंदर मिलने वाली है, यानी कि ये वीडियो आपका Crash Course का पार्ट है। अब इसको थोड़ी देर बाद हम डिस्कस करेंगे, पहले ये जान लो कि हम ये सब कर क्यों रहे हैं। देखो, आपको पता होगा कि हमारा जो analysis का सिलेबस है ना, वो सिलेबस वाइज यानी कि इस तरह से पूरा का पूरा कवर है, आपको यूट्यूब पर फ्री में मिल जाएगा और जो वेबसाइट है वहाँ पे फ्री में नोट्स मिल जाएंगे। अब, अब यहाँ पे क्या क्वेश्चन आता है कि जैसे ये समझ नहीं आता, बहुत बच्चों का डाउट आया था कि सर अगर क्वेश्चंस वाइज हम कैसे लिखेंगे, यानी कि मान लो एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन आते हैं तो उसको किस तरह हम लिखेंगे, किस तरह सॉल्व करेंगे। तो उसी को सॉल्व आउट करने के लिए हमारा Crash Course आया और यहाँ पर हम आपको दिखाएंगे कि जैसे अगर कोई भी क्वेश्चन आता है आप उसको एग्जाम में किस तरह लिख के आओगे जिससे आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। तो सिंपली देखा जाए तो यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बाय सारे सॉल्यूशन मिलने वाले हैं और जो हमारा सिलेबस वाइज है वो ऑलरेडी हमारा कवर है। आप चाहो तो यूट्यूब पर वेब-, अ, पूरी Playlist देख सकते हो और वेबसाइट से फ्री नोट्स जो है उसके डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन जो ये नए वाले नोट्स हैं ये आपको हमारे ऐप Carewell pharma पे देखने को मिल जाएंगे। अब सिंपली हम बात करें इस यूनिट वन के सिलेबस के बारे में, तो यहाँ पे देखो पहले आता है pharmaceutical analysis. अब इसका Introduction आपको पढ़ना होगा, फिर definition, scope क्या होते हैं, डिफरेंट टेक्निक्स क्या होती हैं, मेथड ऑफ एक्सप्रेसिंग concentration, ये सारा कुछ है, ठीक है। अब हम यहाँ सिंपली बात करते हैं तो एक एरर वाला टॉपिक है। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बेस पे देखें तो इसमें सबसे ज्यादा मेजर मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक बनता है व्हाट आर एरर्स, यानी कि हमारे एरर्स क्या होते हैं उनको क्लासीफाई करो। Then describe the method of minimizing error, यानी कि एरर को देन हम कम कैसे कर सकते हैं। देन सेकंड आता है describe the different technique of analysis की टेक्निक क्या हो गई, मेथड ऑफ concentration क्या हो गया, फिर Impurities के ऊपर क्वेश्चन आता है, फिर primary secondary solution, accuracy, precision. तो ये सारे क्वेश्चन हमारे इस वाले यूनिट से बनते हैं। चलिए फिर हम इनको जो है सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि analysis एक्चुअल में क्या होता है, थोड़ा सा इसका Introduction जानते हैं। तो देखो जो analysis है ना, ये हमारा एनालाइज वर्ड से आया, यानी कि सिंपल देखो analysis. अब आप लोगों ने कहते हुए सुना होगा भाई तूने कुछ एनालाइज किया, तूने कुछ ये दिखा, तूने कुछ वो किया, यानी कि analysis का सिंपली मतलब देखें तो यहाँ पे होता है एनालाइज करना, और एनालाइज का मतलब होता है कुछ ना कुछ हम पता लगा रहे होते हैं, यानी कि कुछ ना कुछ करते हैं। तो मेनली analysis का मतलब क्या होता है, तो सिंपली अगर मैं आपको एग्जांपल दूं, मान लो मैंने एक ग्लास लिया और इसके अंदर मेरा यहाँ पे पानी भरा हुआ है, ठीक है, और इस पानी में मैंने क्या किया, कोई भी अननोन एक सैंपल डाल दिया, कोई भी केमिकल मैंने डाल दिया और पाउडर की तरह जो पता नहीं था, मुझे भी नहीं, किसी को नहीं पता था, मैंने डाल दिया। देन उसको यहाँ डिजोल्व कर दिया और मेरा एक सॉल्यूशन तैयार हो गया। जो डाला वो मेरा सॉल्यूट हो गया, ये जो हमने लिक्विड लिया पानी वो हमारा सॉल्वेंट हो गया, और दोनों को मिला के हमारा क्या हुआ, एक सॉल्यूशन तैयार हो गया। अब यहाँ पर हमारी आती है कि अब मान लो कोई हमारा टीचर आता है या कोई बोलते हैं अब भाई पता लगाओ कि ये कौन सा सॉल्यूट था, यानी कि कौन सा ये ड्रग था जो आपने यहाँ पे डिसॉल्व किया और कितनी अमाउंट में था और इसमें कितने तरह के ड्रग पड़े हुए हैं और क्या क्या कैसे है, उसकी प्योरीफाई है या नहीं है। तो जब आपको ये बातें पता लगाने के लिए बोल दिया जाता है ना, तो यहीं पर हमारा काम आता है analysis का। यानी कि सिंपली अगर बोल सकते हैं तो analysis it is the branch of pharmaceutical chemistry, यानी कि फार्मेसी के अंदर जो केमिस्ट्री होती है ना उन्हीं की एक ब्रांच है जो इन्वॉल्व है, जिसमें क्या है कि हमें किसी भी ड्रग की क्या है, सबस्टांस क्या है, identification, determination, quantification and purification को पता लगाना होगा। तो ये चार बातें आपकी analysis से कनेक्टेड है, ये आपको याद रखनी पड़ेगी। पहली है आइडेंटिफिकेशन। अब मान लो कि यहाँ पे कौन सा सबस्टांस था, तो मुझे इसके बारे में पता लगाना है, ए है, बी है, जो भी इसका नाम है वो हमें पता लगाना है। तो पहला आइडेंटिफिकेशन, दूसरा डिटर्मिनेशन है कि कितना क्या कैसे है, यानी कि एक्चुअल में क्या है पूरा ही डिटरमाइन करना है आपको। उसके बाद क्वांटिफिकेशन, तो डिटरमाइन और क्वांटिफिकेशन लगभग सेम है कि आपको पता लगा के इसकी क्वांटिटी मेजर करनी है कि ये कितने अमाउंट में प्रेजेंट है। और लास्ट में आता है प्योरिफिकेशन कि ये अकेला है या इसके साथ में और भी कोई कोई है, ये आपको यहाँ पता कराना है कि भाई प्योर, प्योरिटी में है या नहीं है, कहीं इसमें कोई गंदगी वगैरह तो नहीं है। तो ये चार बातें मेनली आपको इस analysis के अंदर करनी होती है। और इसको अगर दूसरे तरीके से बोलें तो बोल सकते हैं कि analysis is the qualitative and quantitative determination of substance by using manual, chemical and instrumental method. यानी कि हम डिफरेंट डिफरेंट मेथड का यूज करके यहाँ पे दो मेन बातें पता लगाते हैं। एक होती है क्वालिटेटिव। अब क्वालिटेटिव में क्या है कि ये कितना क्वालिटी है इसकी क्या है, यानी कि कितना प्योर है और इसमें कौन सा सबस्टांस प्रेजेंट है, ये इसकी क्वालिटी में आ जाता है। देन सेकंड हमारा होता है क्वांटिटेटिव, यानी कि इसमें जो सबस्टांस प्रेजेंट है वो कितने अमाउंट में प्रेजेंट है, उसको जब हम डिटरमाइन करते हैं वो उसकी क्वांटिटेटिव मेजरमेंट आ जाती है। तो जब हम किसी भी सबस्टांस की क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव दोनों मेजरमेंट करते हैं तो उसी को हम यहाँ पे analysis बोल देते हैं। तो ये था हमारा सिंपल analysis. अब हम बात करें अगर अपने पहले क्वेश्चन के बारे में, तो यहाँ पे आता है कि व्हाट आर एरर्स, हमारे एरर्स क्या होते हैं उनको क्लासीफाई करना है आपको, और उसके बाद मेथड ऑफ मिनिमाइजिंग एरर्स, यानी कि इन एरर्स को आप कैसे कम कर सकते हो इसके बारे में बात करनी है। तो एरर्स के बारे में बात करते हैं, लेकिन उससे पहले हम समझते हैं अपने Crash Course को कि आखिर आपको ये Crash Course क्यों लेना चाहिए और इसके फायदे आपको क्या होने वाले हैं। तो देखो, पहली बात, जो वीडियो लेक्चर्स है हमारे, जो आप यहाँ पे अभी देख रहे हो, ये आपको ऐप पर और यूट्यूब पर दोनों तरफ मिलेगा। तो सिर्फ अगर आप ये सोच रहे हो कि यू-, जो यूट्यूब के वीडियोस हैं ये आपको सिर्फ ऐप में मिलेंगी, तो नहीं है, ये सिर्फ आपको कॉम्प्लीमेंट्री दिया जाता है, यानी कि जिसके चार्ज नहीं लिए जाते, लेकिन ये आपको ऐप और यूट्यूब दोनों पे मिलेगा। लेकिन बात आती है जब इसकी पीडीएफ नोट्स की, यानी कि ये जो आप देख रहे हो इसकी जो पीडीएफ होगी वो सिर्फ और सिर्फ आपको ऐप पर मिलेगी, वो आपको यूट्यूब पर या वेबसाइट पर नहीं मिलेगी। जो न्यू वाले पीडीएफ है, जो ऑलरेडी आपके पास प्रेजेंट है, वो आपको मिलते रहेंगे, उनकी कोई दिक्कत नहीं है। जो नए वाले पीडीएफ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाले हैं, वो आपको सिर्फ ऐप पर मिलेंगे। उसके बाद और फायदा क्या है कि लाइव क्लास होगी आपकी, लेकिन वो अभी वीकली होगी। एक बार हमारा सेटअप वगैरह सब हो जाए देन वीकली हम आपकी क्लास स्टार्ट करेंगे। उसमें जो भी आपके डाउट रहेंगे आप लाइव हमसे पूछ सकते हो, हम इंटरेक्ट करके आपको सारा कुछ बताएंगे और स्मार्ट बोर्ड पे आपकी वो क्लास होने वाली है और ट्राई करेंगे एक आध यूनिट वगैरह रिवीजन करवा देंगे। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि जैसे ही आपका एग्जाम टाइम आएगा, आपका एग्जाम होने वाला होगा कुछ दिन पहले, आपको एक हम टॉप टेन क्वेश्चन की मैराथन कराने वाले हैं। इसमें क्या होगा कि ऐसे दस क्वेश्चन जो एग्जाम में आते ही आते हैं, वैसे क्वेश्चनों को हम आपको सॉल्व कराएंगे लाइव ऐप पर, लेकिन ये सिर्फ आपको ऐप पर मिलेगा और उसकी पीडीएफ भी आपको वहीं पर डाल दी जाएगी। उसके बाद हमारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हैं तो उनको भी आपको ऐप पर ही दिए जाएंगे और कुछ सारे तो नहीं कर सकते, लेकिन कुछ एक दो क्वेश्चन आपको सॉल्यूशन फॉर्म में भी हम प्रोवाइड करेंगे और इसको भी हम लाइव में अगर टाइम लगता है तो लाइव में कर लेंगे, वरना वहाँ भी आपको वीडियो मिल जाएगी। तो ये जो हमारा काम एक्स्ट्रा वाला है कि weekly live class, top ten question की marathon, previous year question paper ये वाला हो गया, और पीडीएफ जो भी आप पढ़ रहे हो इनकी पीडीएफ वगैरह, ये सारा कुछ सारा कुछ आपको जो है ऐप पर मिलने वाला है। तो इसलिए आपके लिए Crash Course जरूरी है, आप इसको ले सकते हो और बहुत अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हो। अब क्वेश्चन आता है, बहुत लोगों के डाउट है कि सर इसमें जो नॉर्मल सिलेबस वाले हैं, जो यूट्यूब पर पढ़े हैं, जो पीडीएफ आपकी वेबसाइट पर पड़ी है, वो आपने यहाँ भी दे रखी है, तो फायदा क्या है? फायदा आपको ये वाला है, ये सिर्फ आपके लिए कॉम्प्लीमेंट्री है, मतलब इसका प्राइस हमने ऐड नहीं किया है। लेकिन बहुत बच्चे बोल रहे थे कि सर हमें डाउन, मतलब सर हमें एक साथ नहीं मिल पा रहे, सीक्वेंस वाइज हमको वीडियो लेक्चर या पीडीएफ नहीं मिल पा रही, उसको सॉल्व करने के लिए हमने आपको एज अ कॉम्प्लीमेंट्री ये ऐप Crash Course के अंदर फ्री में दिया है। तो ये एक डाउट था जो आपका यहाँ सॉल्व हो गया। तो अगर आप इच्छुक हो, आपको भाई ये लगता है, अगर आपको लगता है कि आप यूट्यूब से कर सकते हो तो कोई ज़रूरत नहीं है आपको Crash Course की, लेकिन अगर आपको लगता है ये सब आपको फैसिलिटी चाहिए तो आप Crash Course में जरूर इनरोल हो। अभी बहुत फ़ायदा चल रहा है और बहुत ही अफोर्डेबल है, तो आप इजीली इसमें इनरोल कर सकते हो। तो इसके लिए सिंपली आपको प्ले स्टोर पे Carewell pharma का ऑफिशियल ऐप डाउनलोड करना है, वन लाख प्लस डाउनलोड है तो आपको मिल जाएगा, उस पर जाके आप इजीली खरीद सकते हो। चलिए, तो अब हम नॉर्मल अपने बात करें अपने टॉपिक के बारे में, तो हम बात कर रहे थे एरर्स के बारे में। तो एरर्स क्या होते हैं? अब सिंपली यहाँ पे क्या है कि जैसे मान लो आ, मैं आपसे बोलता हूँ कि हमने एक टैबलेट बनाई पैरासीटामोल, ठीक है। तो मान लो ये मेरी एक टैबलेट है, पैरासीटामोल मैंने बनाई है, और ये टैबलेट को दावा किया जा रहा है कि ये टैबलेट हमारी पाँच सौ एम जी पर एम एल, यानी कि पाँच सौ एम जी इसके अंदर हमारा एक्चुअल में पैरासीटामोल पड़ा हुआ है। अब आपको ये पता होगा कि ड्रग और मेडिसिन में क्या फ़र्क होता है ना। ड्रग एक्चुअल में हमारा मेन एपीआई होता है, एपीआई बोले तो एक्चुअल Pharmaceutical इंग्रेडिएंट, जो हमारा मतलब असर दिखाता है हमारी बॉडी में जाके, यानी कि जो हमारी बॉडी होगी ना उसमें असर दिखाता है एपीआई। लेकिन जो एपीआई होता है ना बहुत स्मॉल अमाउंट में होता है और वो भाई एकदम आप उसका इस्तेमाल नहीं कर सकते, उड़ जाएगा, कम हो जाएगा। तो उसी एपीआई को यूज़ करके बाकी के जो हमारे इंग्रीडियंट होते हैं, जैसे आप जो फार्मास्यूटिक्स वगैरह में पढ़ोगे कि flavouring agent, diluent agent, binder, इन सब का इस्तेमाल करके हम उस एपीआई को एक पूरी की पूरी टैबलेट में या किसी सिरप में या किसी कैप्सूल में इस तरह उसको कंप्लीट बना देते हैं। देन ये हमारा हो जाता है ड्रग और ये कंप्लीट हमारी हो जाती है मेडिसिन। अब इसी तरह यहाँ दावा किया जा रहा है कि ये जो हमारी एक टैबलेट है पैरासीटामोल की, इसके अंदर जो मेन एपीआई है वो हमारा पाँच सौ एम जी प्रेजेंट है, यानी कि हमारा पैरासीटामोल जो ड्रग है, मेन साल्ट है, वो हमारा पाँच सौ एम जी इसमें प्रेजेंट होता है, ये हमारा दावा किया जा रहा है। लेकिन मान लो कि अब यहाँ पे एक कंपनी में हमारे चेक करने वाली टीम आई और उसने जब इनको एनालाइज किया तो उन्होंने पाया कि इस 500 mg में बोला जा रहा है, लेकिन एक्चुअल में 500 mg में सिर्फ 400 mg ही हमारा पैरासीटामोल प्रेजेंट है। तो यहाँ पर क्या हुआ कि यहाँ पे कुछ गलती हो गई, कुछ गड़बड़ हो गई। तो इसी गलती और गड़बड़ को हम यहाँ पे एरर बोल देते हैं। यानी कि आप लोगों ने मूवी कभी कुछ करते हो तो एकदम कुछ चीज़ चलती नहीं है, तो वहाँ पे एरर लिख के आ जाता है कि एरर ये वाला और एरर 404, ये तो बहुत बार आपने देखा होगा। तो एरर का मतलब होता है कि यहाँ पे कुछ गलत हो रहा है, कि कुछ ना कुछ हमारे साथ गलत हो रहा है। तो वही फंडा यहाँ पे क्या हो रहा है कि जैसे कोई टैबलेट हमने पाँच सौ एम जी के नाम से बनाई और उसमें देखा गया कि सिर्फ साढ़े चार सौ एम जी है, तो यहाँ पे हमको क्या हो गया, एरर हो गया। तो अगर एरर को आपको डिफाइन करना है तो आप किस तरह कर सकते हो It is defined at it is the difference between the standard true value to the observe value, यानी कि हमारे एक्चुअल में जो स्टैंडर्ड वैल्यू थी वो थी 500 सौ एम जी, लेकिन जब हमने उसको ऑब्जर्व किया, हमने चेक किया तो हमारा सिर्फ साढ़े चार सौ एम जी निकला, तो ये पचास एम जी का हमारा एरर निकल के आया और इसी को हम एरर बोलते हैं। और सिंपली इसको और डिफाइन करो तो it is the deviation, deviation मतलब होता है डिफरेंस, यानी कि difference between the actual result and the expected या फिर डिजायर रिजल्ट, यानी कि जो एक्चुअल रिजल्ट हमारा साढ़े चार सौ निकला लेकिन हम चाहते थे कि हमारा पाँच सौ निकले क्योंकि इतने की ड्रग थी, तो इसी को इनके बीच के डिफरेंस को ही हम यहाँ पे एरर बोल देते हैं। अब इसका नॉर्मल हमारा फॉर्मूला होता है error is equal to standard value minus observe value, यानी कि जो हमने यहाँ पे स्टैंडर्ड थी हमारी 500 सौ एम जी, जो हमने ऑब्जर्व की वो थी हमारी साढ़े पाँच, साढ़े चार सौ एम जी, तो हमारा पचास एम जी का यहाँ पे एरर निकल के आ जाएगा। और अगर इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करना हो तो ये आप मानते होंगे, जो भाई मैथ के बच्चे होंगे उनके लिए तो बहुत ही आसान है ये। तो नॉर्मल जो स्टैंडर्ड वैल्यू है जैसे हमारी पाँच सौ एम जी ये वाली माइनस यहाँ पे हमारी ऑब्जर्व वैल्यू हमारी यहाँ पे साढ़े पाँच सौ एम जी है, और नीचे जो हमारा स्टैंडर्ड है ओवरऑल वो हमारा यहाँ पे होता है, और इसको हम क्या करेंगे हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो सिंपल क्या निकल के आएगा ऊपर पचास इंटू पाँच सौ इंटू हंड्रेड, जीरो जीरो कट गए पच्चीस, लगभग हमें यहाँ पे क्या है कि हमें सिंपल यहाँ पे पाँच से एक गया तो एक हज़ार, तो सिंपल हमें क्या है कि दस परसेंट का यहाँ पे एक तरह से लॉस हो गया। तो ये हमारा एरर, यानी कि यहाँ पे एरर हमारा वैसे पचास एम जी है लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो दस परसेंट हमें यहाँ पे एरर निकल के आ रहा है। तो इस तरह आप इसको एरर को और परसेंटेज एरर को ईजिली यहाँ पे निकाल सकते हो। अब एग्जाम्पल वही मैंने यहाँ पे जो आपको बताया था कि मान लो पैरासीटामोल है तो स्टैंडर्ड पाँच सौ एम जी की है, ऑब्जर्व किया तो साढ़े चार सौ निकली, हमने एरर देखा पचास एम जी और कैलकुलेट किया परसेंटेज तो हंड्रेड टेन परसेंट निकला। तो ये आप बना के आता ना। देन हम बात करते हैं सोर्स ऑफ एरर के बारे में, यानी कि ये जो एरर हुआ आखिर ये हुआ क्यों, और ये क्वेश्चन आता है आपको इसी तरह लिख के आना पड़ेगा, यानी कि ये एरर की पूरी डेफिनेशन, यहाँ एरर भी लिख देना, तो एरर की डेफिनेशन, ये इसके फॉर्मूले हो गए और ये इसका एग्जांपल हो गया। तो इस तरह लिखोगे आपको काफ़ी अच्छे मार्क्स मिलेंगे। फिर सोर्स ऑफ एरर के बारे में बात करें तो it can be occurred by analyst, यानी कि जो इसको परफॉर्म करने वाला होता है। अब जैसे मान लो कि मैंने इसको चेक किया, मैं इस वाले मतलब पैरासीटामोल को चेक कर रहा हूँ, अब उसी टाइम क्या हुआ कि जब मैं इसको तोड़ रहा था, इसको पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट कर रहा था, मान लो उसी पाउडर फॉर्म में क्या हुआ कि मेरे से थोड़ा सा ड्रग गिर गया और गिर गया या कहीं पे टेस्ट हुई या कहीं पे चिपका रह गया, तो वो मेरी गलती थी। तो जो करने वाला पर्सन होता है ना इसको परफॉर्म, उसको हम एनालिस्ट बोलते हैं। और अगर एनालिस्ट की वजह से कुछ गड़बड़ हो जाती है, वो हमारा एक सोर्स हो गया कि भाई एनालिस्ट की वजह से हो जाता है। हमारा पहला सोर्स हो गया कि यहाँ पे जो एनालिस्ट है जो परफॉर्म करने वाला था उसको अगर कम नॉलेज हुई या उसने ध्यान नहीं दिया तो ये हो सकता है। सेकंड हमारा है कि जो हम मेजरमेंट कर रहे हैं या जो कैलकुलेशन कर रहे हैं उसमें मिस्टेक कर दी। जैसे अभी अभी हमने यहाँ पे फॉर्मूला देखा और फॉर्मूले में मान लो कि हमने धोखे से इसको प्लस कर दिया या माइनस कुछ भी गड़बड़ कर दी, तो चलो सिंपल कैलकुलेशन है। जब एक्चुअल में बड़े बड़े सिरप हो गए, ज़्यादा मतलब क्वांटिटी हो गई, ज़्यादा मेजरमेंट हो गई, तो कुछ ना कुछ ऐसा एरर आ जाता है। तो जब इसमें कोई मिस्टेक होती है तो ये हमारा एक सोर्स हो गया कि हमें भाई मेजरमेंट में या कैलकुलेशन में हमने कोई दिक्कत कर दी। इसके बाद क्या है कि ड्यू टू इनएडिक्वेट सैम्पलिंग और डाटा कलेक्शन। अब जैसे मान लो कि जब हमने यहाँ से, अभी हम क्या देख रहे थे, हमने यहाँ से जो लिया पाँच सौ एम जी का, अब जब हमने इसको तोड़ा तो तोड़ने के बाद हमने क्या किया, पूरा पाँच सौ एम जी लिया ही नहीं, हमने यहीं से थोड़ा सा कम ले लिया, चार सौ अस्सी करीब ले लिया, और लेके थोड़ा बहुत और बीच में गड़बड़ करके हमारा साढ़े चार सौ आ गया। तो ये भी एक मिस्टेक है ना कि हमने यहाँ से ही पूरा ड्रग नहीं लिया। तो एक ये भी हमारा सोर्स हो सकता है कि हम जब सैम्पलिंग कर रहे थे, इसको ले रहे थे, सैंपल को ले रहे थे, तब हमने कोई गड़बड़ कर दी या हमने डाटा अच्छे से नहीं लिया। इसके बाद हो सकता है कि अगर उसमें कोई Impurities ऐड हो जाती है। अब जैसे मान लो पाँच सौ एम जी का था, हमने जब चेक किया तो देखा भाई इसमें तो थोड़ा ज़्यादा आ रहा है, तो उसमें क्या हुआ कि Impurities हमारी आ गई कि मान लो कुछ गलत सलत ऐड हो गया, तो उसकी वजह से भी हमारा हो सकता है कि मान लो पाँच सौ एम जी हमने बनाया, उसमें मान लो चालीस एम जी हमारी कोई इम्प्योरिटी ऐड थी, हम इसको हटा के ही तो देखेंगे अपने ड्रग को, तो हमारा चा-, चार सौ साठ हो गया। तो वो भी हो गया कि उसमें कोई इम्प्योरिटी या कोई गंदगी, इम्प्योरिटी मतलब होता है गंदगी जो उसका एक्चुअल पार्ट नहीं है, यानी कि जो पैरासीटामोल नहीं होगा, पैरासीटामोल के अलावा कुछ और होगा, तो वो इस पैरासीटामोल के लिए इम्प्योरिटी हो जाती है। इसके बाद यहाँ पे बात करें due to improper calibration in equipment. अब जैसे आप जब इसको मीजर कर रहे थे तो मीजर करने के लिए कोई या तो वेइंग मशीन होगी जिस पर आप इसको वेट करके देख रहे हो कि कितना क्या है एमजी वगैरह। तो क्या हो गया कि मान लो कि आपकी जो वेइंग मशीन है, यानी कि जो वेट करने वाली मशीन है, उसमें अगर कुछ गड़बड़ हो गई तो ये है कि आपका वो कैलिब्रेट नहीं है, आपका जो इक्विपमेंट है वो अच्छे से कैलिब्रेट नहीं है, वो अच्छे से आपको रीडिंग नहीं दे रहा, तो ये आपकी एक गड़बड़ हो सकती है। और आखिरी में आता है ड्यू टू डिफेक्टिव और कॉन्टामिनेटेड मटेरियल, यानी कि जो यहाँ पे मटेरियल है अगर वो खराब हो गया, यानी कि डिकम्पोज हो गया, एक्सपायर हो गया, तो उस चक्कर में भी क्या हो सकता है कि उसकी जो रीडिंग है, उसका जो ये हमने किया कैलकुलेशन, वो हमारा गलत आ सकता है। तो ओवरऑल देखा जाए तो एरर हमारा कुछ गड़बड़ी होती है, यानी कि जिसमें हमने सोचा पाँच सौ निकला साढ़े चार सौ, इस एग्जाम्पल से आप याद रखना, तो कुछ हमारा डिफरेंस आ गया, वो एरर हो गया। क्यों हो सकता है कि एनालिस्ट अगर गड़बड़ है तब हो सकता है, हमें मेजरमेंट कैलकुलेशन में दिक्कत हो गई, हमने सैंपल गलत ले लिया, या उसमें कोई Impurities या कोई गंदगी ऐड हो गई, या हमारा जो इक्विपमेंट है वही खराब हो, कैलकुलेट करने वाला खराब हो, वेइंग मशीन खराब हो, या उसमें कोई डिफेक्टिव आइटम मिल गया। तो ये हमारे कुछ सोर्सेज हो गए जिनकी वजह से एरर देखने को मिल जाता है। देन हम यहाँ बात करते हैं टाइप्स ऑफ एरर के बारे में कि यानी जो एरर है ना वो कितने प्रकार के होते हैं यहाँ पे। तो बेसिकली हमारे तीन टाइप्स के एरर देखने को मिलते हैं। पहला हमारा आता है सिस्टमिक एरर, दूसरा हमारा आता है रैंडम एरर, और तीसरा हमारा आता है ग्रॉस एरर। अब देखो इनके ना नाम से समझो, जो सिस्टमिक एरर है इसको हम डिटर्मिनेट एरर बोलते हैं, जो रैंडम एरर है इसको हम इनडिटर्मिनेट एरर बोलते हैं, और जो ग्रॉस है वो तो ग्रॉस ही है ओवरऑल वाला। तो इसमें क्या होता है सिस्टमिक एरर में कि ये हमारे वो एरर हैं जो हम लोगों की वजह से होते हैं, यानी कि हमको पता है कि भाई हो सकता है। अब जैसे एग्जांपल मान लो, जब मैं इसको कैलकुलेट कर रहा था, यानी कि आप सिंपल मान लो कि जैसे हम लोगों को एग्जाम देना है, हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं, तो सिंपल है कि अगर हम लोग अच्छे से पढ़ाई नहीं करेंगे, अगर हम लोग अच्छे से पढ़ाई नहीं करेंगे तो चांस है कि भाई हम फेल हो सकते हैं। तो ये बात हमको पता है ना कि अगर हम अच्छे से पढ़ाई नहीं करेंगे तो हम फेल हो सकते हैं। या वो बात मान लो कि आप लोग पता है कि आप लोग छत पे खड़े हो और छत की जो रेलिंग होती है अगर वहाँ पे हम चलेंगे तो हमको पता है कि अगर हम उस पर चलेंगे तो हमारे गिरने के चांस हैं।
अगर हम रोड के बीचों बीच में खड़े हो जाएंगे तो हमें मरने के चांस है, तो हमको पता है कि ये हो सकता है। तो ये वाले जो एरर है ना, ये ऐसे होते हैं जो हमें पता है कि हो सकते हैं लेकिन फिर भी हो जाते हैं, तो ये होते हैं डिटर्मिनेंट एरर, यानी कि इनको हम कैलकुलेट कर सकते हैं, इनको हम पता लगा सकते हैं। अब इसमें हमारे एक आते हैं पर्सनल, इंस्ट्रूमेंटल, मेथडिक और रिएजेंट आते हैं। देन सेकंड हमारा आता है रैंडम एरर, ये हमें नहीं पता है, यानी कि वही है कि आप लोग अच्छे से पढ़ाई करके गए, प्रॉपर पढ़ाई करके आप सारा कुछ किया, आपने Crash Course भी देखा, सब कुछ करके गए, एग्जाम देने पहुंचे। अब एग्जाम में क्या हुआ कि आपको पता ही नहीं था, आप तो भाई मस्त थे, आपने सब कुछ स्टडी किया, लेकिन बाई चांस हो गया कि आपका एग्जाम पेपर एकदम गंदा वाला आ गया, ऐसी चीज़ें दे दी जो इंपॉर्टेंट ही नहीं है, बिल्कुल ही बेकार सा दे दिया। या फिर हो सकता है कि जो टीचर है चेक करने वाला एग्जामिनर है, उसने नोटबुक बहुत गंदी तरीके से चेक कर दी कि आपको फेल कर दिया। तो ये तो आपको पता नहीं था ना, ये आपके हाथ में नहीं है, क्योंकि आपने अच्छा किया, आपने अच्छी पढ़ाई की, आपने अच्छा पेपर दिया, लेकिन फिर भी आप अगर फेल हो जाते हो तो ये आपके हाथ में नहीं है। और इसको हम यहाँ क्या बोलते हैं, अ, मतलब ये हमारे आ जाते हैं इनडिटर्मिनेंट में, यानी कि ये रैंडम है, हमको इसके बारे में नहीं पता था। और आखिरी में ग्रॉस आता है, तो ये ग्रॉस हमारा टोटल होता है कि आपने भाई टोटल लॉस, हमारा टोटल एरर कितना आ रहा है। तो मेन हमारे ये दो होते हैं, सिस्टमिक और रैंडम वाले, इन्हीं को हम यहाँ अच्छे से देखने वाले हैं। तो सिस्टमिक मैंने आपको बता दिया कि ये हमारे वो एरर होते हैं जो किसी एनालिस्ट के द्वारा होते हैं या किसी रॉन्ग प्रोसीजर की वजह से होते हैं, यानी कि सिंपली है कि ये हमें पता होता है और हम इनको प्रिवेंट भी कर सकते हैं, हम इनको मिनिमाइज भी कर सकते हैं, क्योंकि हमको ये पता होता है। अब एग्जाम्पल जैसे मान लो कि इनकरेक्ट फॉर्मूला यूज़ कर दिया कैलकुलेशन के टाइम पर किसी एनालिस्ट ने, यानी कि गलत फॉर्मूला यूज़ कर दिया, तब हमको एरर देखने को मिल जाएगा। अब इसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होते हैं। तो पहला हमारा आता है पर्सनल एरर। तो पर्सनल एरर सिंपल क्या है कि ये हमारे वो एरर है जो किसी पर्सनल मिस्टेक की वजह से होता है, यानी कि जैसे कोई एनालिस्ट है जो इसको परफॉर्म कर रहा है, अगर वो ध्यान नहीं देता है, वो केयरलेसनेस दिखाता है, तो तब ये एरर देखने को मिल जाता है। तो ये हमारे पर्सनल एरर आ जाते हैं। अब इसमें एग्जाम्पल जैसे मान लो इम्प्रॉपर सैम्पलिंग हो गया, या कई बार होता है कि जैसे कुछ कलर ब्लाइंडनेस होता है, यानी कि जैसे इसमें कलर का भी मैटर होता है, white colour, pink colour, red colour, तो कई कई इसमें डिफरेंस नहीं होता, पिंक की जगह रेड डाल दिया, रेड की पिंक डाल दिया, तो इससे भी हमारे प्रोडक्ट खराब हो सकते हैं और सैम्पलिंग गलत हो सकती है। तो ये कुछ रीजन हो सकते हैं। सेकंड हमारा आता है इंस्ट्रूमेंटल एरर। इसमें क्या है कि जिन इंस्ट्रूमेंट का हम यूज़ कर रहे थे अगर उनके अंदर कोई डिफेक्ट आ गया तो ये हमारे इंस्ट्रूमेंटल एरर कराते हैं। थर्ड हमारा आता है मेथोडिक एरर। ये बेसिकली क्या है कि अगर किसी ने रॉन्ग मेथड यूज़ कर लिया, यानी कि जो, अ, मतलब गलत तरीके से उसको जो है, अ, चेक करने लग गया, तब ये प्रॉब्लम आ सकती है। और लास्ट हमारा आता है रिएजेंट एरर, एरर यानी कि इसका क्या है कि जिन रिएजेंट का आप यूज़ कर रहे थे इनको कैलकुलेट करने के लिए, वो केमिकल ही खराब निकल गए, तो जब वो केमिकल खराब है तो आपका जो आउटपुट आएगा, जो आपका रिजल्ट आएगा, वो भी तो खराब ही आएगा ना। देन हमारा सेकंड आता है रैंडम एरर। तो ये मैंने बता दिया कि हम इसको प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, ये हमारे अनप्रिडिक्टेबल होते हैं और रैंडम तरीके से आता है, तो उनको आइडेंटिफाई करना भी बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है और इन पर हमारा कोई कंट्रोल नहीं होता, क्योंकि हमें पता ही नहीं है कि कब क्या होने वाला है, तो हम उसको कंट्रोल ही नहीं कर सकते। वही है ना कि तुम कर्म करो बस, फल की चिंता मत करो, फल तो सब्र का फल तो मीठा ही होता है, जो आप जितनी मेहनत करोगे वैसा आपको रिजल्ट मिलता है। तो यहाँ पे यही बताया जा रहा है कि आप सब करते जा रहे हो लेकिन ये अनप्रिडिक्टेबल है, आपके हाथ में नहीं है, अच्छा भी हो सकता है बुरा भी हो सकता है। तो इसी टाइम पर अगर कुछ बुरा कैलकुलेशन हो जाता है, कुछ गलत कैलकुलेशन हो जाता है जो हमारे हाथ में नहीं है, हमको पता भी नहीं है कि कुछ एरर हो गया है, हमको लगा पाँच सौ हमने कैलकुलेट किया उसी टाइम, और वो हमारा था 510 था, हमने सही से देख नहीं पाया, हमको पता ही नहीं था, हमें लगा कि मशीन ठीक है। तो उस टाइम अगर ऐसा कुछ हो जाए जो हमको नहीं पता होता, जो अनप्रिडिक्टेबल है, तो वो हमारा रैंडम एरर में आ जाता है और मोस्टली हमारा यही होता है। अब इसके एग्जाम्पल जैसे मान लो सिंपली है, एरर कोई हो रहा है due to temperature and humidity. अब आपने सारे कुछ पे ध्यान दिया, लेकिन मान लो जिस रूम में आप इसको कर रहे थे अगर उसका टेम्परेचर हाई हुआ या टेम्परेचर बहुत ज़्यादा डाउन हुआ तो हमारे उसके रिजल्ट में इफेक्ट आ सकता है। ह्यूमिडिटी ज़्यादा हुई यानी कि मॉइस्चर ज़्यादा हुआ उस टाइम पे, तो वो वाटर को एब्जॉर्ब करके हमारे केमिकल खराब हो सकते हैं। तो हमें ये पता ही नहीं है कि भाई ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर वहाँ पे गड़बड़ है, फिर भी हम वहाँ पे परफॉर्म करते जा रहे हैं, तो ये हमारे रैंडम एरर हो जाते हैं। अब क्वेश्चन आता है कि भाई इनको कम कैसे कर सकते हैं, ये पूरा ही टेन मार्क्स में आता है, तो अच्छे से पूरा डिटेल्स में देख लेना। तो अब बात करें मेथड ऑफ मिनिमाइजिंग एरर कि आप एरर्स को कम कैसे कर सकते हो। पहला हमारा आता है कैलिब्रेशन ऑफ इंस्ट्रूमेंट या फिर अपरेटस, यानी कि सिंपली फंडा है कि जिस भी इक्विपमेंट का आप यूज कर रहे हो उसको मेजर करने के लिए, जैसे एक हमारा होता है, आप लोग जाके देखोगे मीजरिंग सिलेंडर होता है, तो इस मीजरिंग सिलेंडर में क्या है कि इस तरह आप ऊपर से भर सकते हो और इसमें हमारी लाइनें लिखी होती हैं एक दो तीन चार करके, हमारा दस एम एल का वो अलग अलग साइज का होता है। अब मान लो कि इसमें जो लाइन है वो हमारी गलत है, यानी कि दस एम एल तब होगा जब हमारा आठ एम एल है, यानी कि आठ एम एल टोटल पे ही हमारी दस एम एल की ये भरी है। तो जब आप इसको फिल करके किसी भी केमिकल में डालोगे तो आप हर बार दस का सोच के डाल रहे हो, लेकिन आप टोटल आठ एम एल ही डाल रहे हो। तो यहाँ पे इक्विपमेंट में गड़बड़ थी। तो अगर आप इसको ठीक करना चाहते हो तो ये है कि कैलिब्रेट करो। कैलिब्रेट का मतलब होता है आपने क्या किया, जो स्टैंडर्ड है, यानी कि जो हमारे इंडियन फार्माकोपिया, जो हमारा मतलब देवता मान लो पूरे फार्मेसी का देवता मान लो इंडियन फार्माकोपिया, इसमें सारा कुछ लिखा है, तो उसके अकॉर्डिंग जो भी हमारे मान लो इक्विपमेंट वगैरह हम कहीं देख रहे हैं, तो जो स्टैंडर्ड इक्विपमेंट है दस एम एल वाले मान लो, उसमें हम पहले उसको फिल करेंगे, देन उसको हम इसमें ट्रांसफर करके देखते हैं, अगर ये भी करेक्ट हमारा दस एम एल का हो गया तब हम बोलेंगे कि ये हमारा ठीक है, अगर इसमें सिर्फ आठ ही भरा दो इसमें बच गया तो हम बोलेंगे कि ये हमारा गलत है। तो इस तरह हम कैलिब्रेट मतलब होता है पता लगाना कि हम अपने इक्विपमेंट को चेक कर रहे हैं कि वो करेक्ट है या नहीं है हमारे। देन सेकंड हमारा होता है एक ब्लैंक डिटर्मिनेशन, इसको आप आगे भी करके देखोगे। इसके लिए क्या होता है कि जब भी आप कोई analysis करने वाले होते हो तो मान लो एक हमारा ये जिसमें सैंपल है, एक हमारा जिसमें सैंपल नहीं है, तो हम क्या करते हैं कि पहले जिसमें सैंपल नहीं है ना उसके साथ हम उस टेस्ट को परफॉर्म करेंगे, उसकी एक रीडिंग आएगी उसको चेक कर लेंगे। उसके बाद जिसमें सैंपल है ना उसकी हम टेस्ट को रीडिंग करेंगे, देन उसका सैंपल आएगा, देन उसके डिफरेंस को मेजर करके हम क्या करेंगे, जो जिसमें मतलब कुछ भी नहीं था, सैंपल नहीं था, उसको माइनस करके हमें एक्यूरेट रीडिंग मिल जाती है। तो इस फंडे को मैं कभी डिटेल्स में आपको बताऊंगा, बस ब्लैंक में इतना समझो कि जो हमारी analysis है पहले हम परफॉर्म करते हैं विद और विदाउट सैंपल, यानी कि पहले हम लेते हैं इसके मतलब जो हमारा सैंपल है, जो हमारा सॉल्यूशन है उसमें हमारा मेन सैंपल या सॉल्यूट नहीं होगा, देन उसकी हम मेजरमेंट करते हैं, देन बाद में हम सैंपल सॉल्यूशन लेंगे जिसमें हमारा सैंपल प्रेजेंट होता है, देन उसकी मेजरमेंट करते हैं, जिससे जो भी हमारे एरर है वो मिनिमाइज हो सके और हमको एक्यूरेट रिजल्ट मिल पाए। देन हमारा थर्ड आता है कंट्रोल डिटर्मिनेशन। इसमें क्या है कि हम क्या करते हैं अपने साथ में स्टैंडर्ड सॉल्यूशन को रखते हैं, यानी कि जैसे मैंने बोला कि मान लो ये हमारा स्टैंडर्ड है तो हम अपने साथ में स्टैंडर्ड सॉल्यूशन को रखेंगे और इससे कंपेयर करते हुए इसको चलेंगे। अगर मान लो डिफरेंस बहुत ज़्यादा आ रहा है तो हम समझ जाएंगे कुछ गड़बड़ है, अगर डिफरेंस ज़्यादा नहीं आ रहा है तो हम बोलेंगे ठीक है। तो स्टैंडर्ड से कंपेयर कर करके हम यहाँ काम करते हैं। फोर्थ हमारा आता है इंडिपेंडेंट मेथड। इसमें सिंपली क्या है हमारा कि जैसे कोई भी हम analysis करते हैं तो हमने क्या किया कि मान लो हमें ये चेक करना है तो हम क्या करेंगे, इसको एक ए मेथड से कर लेंगे, एक बी मेथड से कर लेंगे।
उसके बाद हम पता लगाते हैं कि एक हमारे पास होता है कि एक्सपेक्टेड रिजल्ट कि इतना आना चाहिए, तो हम देखेंगे कि किसका रिजल्ट इसके करीब आ रहा है, तो देन हम उसी वाले मेथड को सही मान लेंगे और उसी के रिजल्ट को हम सही मानते हैं। तो इस तरह चलता है इंडिपेंडेंट में। देन पैरेलल में आता है कि इसमें हम क्या कर रहे हैं, किसी भी सबस्टांस को करेंगे तो दो या तीन बार करते हैं। अब ये आप जब टाइट्रेशन करोगे ना अपनी analysis की लैब में जाके, तो जब आप टाइट्रेशन करते हो तो ऐसा नहीं है एक बार जब वो कलर चेंज हो गया आपने कर लिया, आप उसको एक बार करोगे, दो बार करोगे, तीन बार, चार बार, तो हम लगभग तीन चार बार करते हैं और उसकी जो रीडिंग आती है उनको इस तरह लिखते हैं और उसमें से फिर उनकी accuracy निकालते हैं कि क्या फिक्स है, देन आप उसका यूज़ करते हो। तो इस तरह हम पैरेलल डिटर्मिनेशन करते हैं कि हम एक ही analysis को बार बार दो तीन बार करके उसके एरर को कम कर देते हैं। तो ये था हमारा पूरा एरर के ऊपर। अब ये क्वेश्चन अगर आपके लिए आता है तो लॉन्ग में टेन मार्क्स में आता है, बहुत बार आता है, तो ये पूरा लिखो एरर क्या होते हैं, शॉर्ट में आएगा तब भी हो जाएगा, इसके सोर्सेज लिखो, यहाँ पे हो गए इसके टाइप्स लिखो, इसके बाद ये इसके पूरे टाइप्स हो गए, फिर यहाँ से इसको कम कैसे करोगे ये मेथड लिखो, और आपका ये पूरा क्वेश्चन टेन मार्क्स के अकॉर्डिंग हो चुका है। अब हम बात करते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन के बारे में। तो ये वैसे हमारा कम ही आता है, लेकिन इसके अंदर जो ये वाला पार्ट है यानी कि मेथड ऑफ एक्सप्रेसिंग concentration, तो इसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हमारे मेथड आते हैं। जैसे यहाँ पे आपको दिख जाएगा molarity, molality, normality, formality, mole fraction, तो ये हमारा लॉन्ग में आ जाता है, यानी कि पूरा टेन मार्क्स में या फिर सेवन मार्क्स में। और अगर नहीं आता तो इतना तो याद कर लो कि ये जो टर्म है ना, ये दो नंबर में तो आपके पक्के आते हैं। और नॉर्मेलिटी वाला तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको इनमें से कोई सा भी उठा के दे देंगे कि डिफाइन नॉर्मेलिटी या डिफाइन मोलैलिटी। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ डेफिनेशन लिख दोगे, आपको ये डेफिनेशन और इसका ये फॉर्मूला भी लिख के आना पड़ेगा, तब जाके आपका ये दो नंबर में होता है। तो इसी के अकॉर्डिंग हमारे ये पूरा दस के अकॉर्डिंग हम करेंगे। तो पहला हमारा आता है describe the different techniques of analysis, यानी कि जो हमारा analysis है उनकी क्या क्या टेक्निक्स होती हैं। तो देखो सिंपली आपको ये तो पता चल गया कि जो हमारा analysis है ना वो हमारा क्वालिटेटिव, यानी कि एक बार उसकी क्वालिटी चेक करते हैं, और क्वांटिटेटिव दोनों तरह का मेजरमेंट करता है। और इसमें हम अपने मैनुअल, केमिकल और इंस्ट्रूमेंटल मेथड का यूज़ कर रहे थे। अब बात करते हैं कि कौन कौन सी टेक्निक है जिनका इस्तेमाल करके हम अपनी analysis को परफॉर्म कर सकते हैं। तो यहाँ बेसिकली हमारी दो टाइप्स की इस तरह की टेक्निक आपको देखने को मिलती है। पहली हमारी होती है इंस्ट्रूमेंटल, यानी कि यहाँ जो मैंने बताया था कि हम इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करते हैं। दूसरी हमारी होती है नॉन इंस्ट्रूमेंटल, जहाँ पे हम किसी इंस्ट्रूमेंट का यूज़ नहीं करते हैं। तो पहली जो हमारी इंस्ट्रूमेंटल है इसमें बेसिकली क्या है कि in this instrument I use for the analysis. अब जो इंस्ट्रूमेंटल है ना ये आपको अभी आगे पता चलेगा, तो इसका यूज करते हैं और ये बहुत सारे टाइप्स में हमारी डिवाइड है। और जो नॉन इंस्ट्रूमेंटल है इसमें बेसिकली हम क्या करते हैं, केमिकल्स का यूज करते हैं, जैसे हमारी टाइट्रेशन हो गई या फिर केमिकल मेथड हो गए, टाइट्रेशन, ग्रेविमेट्री, इनका इस्तेमाल करते हैं। ये आपको आगे जाके जैसे जैसे पढ़ोगे सेकंड यूनिट से आपको मिलने देखने को मिल जाएगी। तो कौन कौन से मेथड थे, इंस्ट्रूमेंटल, नॉन इंस्ट्रूमेंटल, दो तरीके के थे। इंस्ट्रूमेंटल वो हैं जिनमें हम इक्विपमेंट का या किसी इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हैं, जैसे हमारा electro analytic method, spectro analytic method, chromatography और अदर्स हो गए। तो इलेक्ट्रो एनालिटिक में हमारा एक कंडक्टोमेट्री आता है, पोटेंशियोमेट्री और वोलोमेट्री। इसमें हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन का, करंट का, इनका इस्तेमाल करते हैं। अभी आपको ये नहीं समझ आएगा क्योंकि ये सीनियर बेस पे आपको मिलेगा। जैसे हमारा ये सेकंड है तो I R spectroscopy, atomic emission, atomic term absorption, turbidimetry, colorimetry, UV spectroscopy, ये सब आपको सेवन सेमेस्टर में पढ़ने को मिलेगा। तो ये समझ रहे हो कि ये analysis का एक पार्ट है। पहले तो भाई analysis सेवन सेम में ही होती थी सिर्फ, लेकिन अब फर्स्ट में भी दे दिया है, जिससे बच्चा थोड़ा यूज टू हो जाए कि जब आगे उसके लिए बड़ी आए तो उसे भाई डर वगैरह ना लगे। फिर हमारा क्रोमेटोग्राफी होता है, इसमें gas, H P L C, T L C ये सब होता है। अब इसको मैं आपको कैसे समझाऊँ कि ये सब कहाँ इस्तेमाल की जाती हैं। तो जैसे सिंपल मान लो कि ये मेरा एक गिलास था और इसके अंदर मैंने क्या किया, ये मेरे सब्सटेंस भर गए। तो अब क्या होता है कि मान लो मैंने इसको पूरा फिल्टर किया, इसको डाइहाइड्रेट करके मैंने जो ये हमारे सब्सटेंस है इनको मैंने यहाँ पे बाहर निकाल लिया। एक मान लो मैंने पेपर के ऊपर इसको बाहर निकाल लिया। अब इसके वेट को, इसके कैलकुलेशन को, इसके मेजरमेंट को, इन सबको कौन परफॉर्म करता है, हमारी स्पेक्ट्रोस्कोपिक क्रोमेटोग्राफी, ये सब। अब मान लो कि इसमें हमारे चार पांच इकट्ठे हैं तो इनको सेपरेट कौन करेगा, हमारे क्रोमेटोग्राफी। तो इन सबको आपको लॉन्ग में मिल जाएगा। बस अभी आपको नाम पढ़ना था वो मैंने आपको यहाँ बता दिया कि इतना आपके लिए बहुत है। फिर नॉन इंस्ट्रूमेंटल क्या है कि जिनमें हम इंस्ट्रूमेंट का यूज़ नहीं करते हैं, इसमें हमारे केमिकल और बायोलॉजिकल आता है। केमिकल के अंदर हमारे वॉल्यूमेट्रिक और ग्रेविमेट्री आती है, इसमें हमारा एसिड बेस्ड टाइट्रेशन आता है, नॉन एक्वस टाइट्रेशन आता है, प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन आता है, रिडॉक्स टाइट्रेशन। तो इस वाले सेमेस्टर के अंदर आपको यही पढ़ने को मिलेगा जो केमिकल वाले हैं, और आपके यही है सेकंड थर्ड फोर्थ यूनिट में आपको acid base titration, non aqueous, precipitation, redox, यही सब आपको पढ़ने को मिलेगा। इसके बाद ग्रेविमेट्री है, ये भी आपकी एक अगली यूनिट मिल जाएगी। फिर बायोलॉजिकल मेथड में जैसे एलिजा वगैरह हो गया, ये सब आपको देखने को मिल जाते हैं। तो देखो, एक तो ये वाला हमारा टॉपिक या तो अलग से आ जाएगा या इसके अंदर के पार्ट आपके लिए आते हैं। तो पहले हम समझते हैं कि कंसंट्रेशन एक्चुअल में क्या होता है। तो इसके लिए मान लो कि आपको एक सॉल्यूशन तैयार करना है। अब सॉल्यूशन के लिए क्या होता है कि मान लो आपने सॉल्वेंट लिया, सॉल्वेंट में मोस्टली हम वाटर का यूज़ कर लेते हैं या हम कोई ऑर्गेनिक का यूज़ कर लेते हैं, तो हमने सॉल्वेंट ले लिया। अब हमारा एक सॉल्यूट होता है। अब सॉल्यूट एक्चुअल में हमारा कोई ड्रग पार्टिकल या कुछ भी होगा। अब मान लो इस सॉल्वेंट में मैंने क्या है, सॉल्यूट को मिला दिया और मिला के हमारा एक सॉल्यूशन तैयार हो गया। अब इस सॉल्यूशन जब तैयार हुआ तो मान लो हमको पता नहीं था कि भाई सॉल्यूट का अमाउंट क्या है। तो अब यहाँ पे क्या है कि सॉल्यूट का जो अमाउंट होगा ना, इसी अमाउंट ऑफ सॉल्यूट को एक्चुअल में हम यहाँ पे कंसंट्रेशन बोल देते हैं। यानी कि concentration is none other than it is the amount of drug, या कोई भी जो हमारा सॉल्यूट ऐड हुआ है उसी के अमाउंट को हम यहाँ पे कंसंट्रेशन बोल देते हैं। तो सिंपल आप समझ गए कि कंसंट्रेशन क्या होता है कि it is basically the amount of solute mixed with solvent, यानी कि जो सॉल्वेंट के अंदर हमने अपने सॉल्यूट को जोड़ा था तो वो कितने अमाउंट में जोड़ा है उसी अमाउंट को हम यहाँ पे कंसंट्रेशन बोल देते हैं। अब जैसे सिंपली यहाँ पे देखा जाए, मान लो आप लोग बर्थडे पर भाई आपको चॉकलेट मैंने दी मान लो, तो मैंने क्या किया आपके चॉकलेट पे आपको पांच चॉकलेट मैंने गिफ्ट दिए। तो एक्चुअल में अब यहाँ पे क्या होगा कि कंसंट्रेशन क्या है कि I gifted you five chocolate, तो मैंने जो पांच चॉकलेट आपको दिए तो वो आपका कंसंट्रेशन हो जाएगा, यानी कि अमाउंट हो जाएगा चॉकलेट का। तो ये अमाउंट आप समझ गए होगे सिंपली। अब यहाँ बात करें तो मेथड ऑफ एक्सप्रेसिंग कंसंट्रेशन का मतलब क्या होता है कि अब जैसे यहाँ पे मुझे पता है कि ये सॉल्यूट है तो इसको मैं एक्सप्रेस कैसे करूंगा, यानी कि बताऊंगा कैसे। अब जैसे आप लोगों को जब बहुत ज़्यादा खुशी हो जाती है ना तो आप कहते हैं भाई अपनी खुशी में कैसे इजहार करूं, कैसे एक्सप्रेस करूं, समझ नहीं आ रहा। अब मान लो आप लोग अगर टॉप कर जाओगे ना उस दिन भाई रात में आपको नींद ही नहीं आएगी, आपको समझ नहीं आ रहा होगा, आप बार बार फोन करोगे इधर उधर, आपका मन करेगा भाई पूरी क्लास में पूरे मोहल्ले में वो बाहुबली वाला डायलॉग, ढिंडोरा पिटवा दो मामा कि मैंने टॉप किया है, आपका वो मन करेगा एक्सप्रेस करने का। तो वही यहाँ पे है कि जो ये कंसंट्रेशन है ना, इसको हम एक्सप्रेस कैसे करेंगे, उसी को एक्सप्रेस करने के लिए हमारे डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स का यहाँ पे यूज़ किया जाता है। तो बेसिकली यहाँ पे हमारे सात मेथड हैं और सात टाइप्स आप लेकर मान सकते हो। पहला हमारा होता है मोलैरिटी, दूसरा हमारा होता है मोलैलिटी, तीसरा हमारा होता है नॉर्मेलिटी, चौथा हमारा होता है फॉर्मेलिटी, पांचवा होता है मोल फ्रैक्शन या इसको मोल परसेंटेज में भी कन्वर्ट कर देंगे हम, और सिक्स हमारा होता है परसेंटेज कैलकुलेशन, और सेवंथ हमारा आता है पार्ट्स पर मिलियन। अब इसमें जो ये चार या पांच मान लो ये हमारे बहुत इंपॉर्टेंट है। मोलैरिटी, मोलैलिटी, नॉर्मेलिटी तो बहुत इंपॉर्टेंट है, फॉर्मेलिटी और मोल फ्रैक्शन। तो पहले अगर हम बात करें मोलैरिटी के बारे में तो इसका एक और नाम क्या होता है, मोलर कंसंट्रेशन। अब देखो मोलैरिटी और मोलैलिटी इसमें बहुत कंफ्यूजन होते हैं। तो इसमें एक एल और आर का फर्क होता है। मोलैरिटी में आर आ रहा है और इसी मोलैरिटी को हम आगे मोलर बोल देते हैं, ठीक है। और ये हमारा मोलैलिटी है, इसमें एल आता है तो इसको हम यहाँ पे मोलर नहीं, इसको हम यहाँ पे मोलल कंसंट्रेशन बोल देते हैं। तो ये मोलर कंसंट्रेशन है, ये मोलल कंसंट्रेशन है, तो ये फर्क आप याद रखना। अब जो मोलैरिटी है इसको हम कैपिटल एम से डिनोट करते हैं, ये भी आपको याद करना पड़ेगा क्योंकि इसको हम स्मॉल से करते हैं तो इसको हम कैपिटल एम से डिनोट करते हैं, यानी कि एम बड़ा होगा। अब इसको डिफाइन कैसे करेंगे, तो it is defined as the number of moles of solute dissolve in one litre of solution. यानी कि सिंपली अगर देखा जाए तो जैसे यही आप समझो, ये मेरा सॉल्वेंट है, ये मेरा सॉल्यूट है, इस सॉल्यूट को मैंने इस पानी में डिसॉल्व किया और मेरा सॉल्यूट बनके तैयार हो गया। अब जो मोलैरिटी क्या कहती है कि जो मैंने सॉल्वेंट लिया वो मैंने फिक्स लिया, यानी कि वन लीटर लिया, एक लीटर से ज़्यादा ना कम, एक लीटर मैंने लिया। तो अब एक लीटर में मैंने कितना सॉल्यूट यहाँ पे डिजॉल्व कर रहा हूँ, तो जो नंबर ऑफ सॉल्यूट है जो एक लीटर में डिजॉल्व हो रहे हैं उन्हीं को हम यहाँ पे मोलैरिटी बोलते हैं उस पूरे सॉल्यूशन की। यानी कि मोलैरिटी सिंपल बोला जाए तो it is defined as the number of moles of solute. अब मोल्स क्या होते हैं, तो मोल्स सिंपली आप समझो एक तरह से हमारी यूनिट हो गई किसी भी सॉल्यूट को डिजॉल्व करने के लिए। अब जैसे सॉल्यूट हमने यहाँ जोड़ा तो कई बार एमजी वगैरह है, तो उसी तरह हमारा मोल्स में भी हम इसको डिनोट कर सकते हैं कि हमने एक मोल सॉल्यूट को डाला है कि दो मोल सॉल्यूट को डाला है। तो इस तरह मोल हमारा एक तरह से यूनिट मान लो इसको मतलब फाइंड आउट करने की कितना सॉल्यूट है वो है। तो यहाँ पे क्या है कि हम यहाँ पे कितने, तो नंबर ऑफ मोल्स हमने एक डाला दो डाला, जितने मोल ऑफ सॉल्यूट हमारे एक लीटर सॉल्वेंट में ऐड हो रहे हैं तो वही उस पूरे सॉल्यूशन की क्या है मोलैरिटी कहलाती है। और इसको डिफाइन करना हो तो M is equal to number of moles of solute divided by volume of solution. अब जैसे जैसे आप फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ते जाओगे ये सारे के सारे डाउट आपके क्लियर होते चले जाएंगे, लेकिन ये याद रखना है दो नंबर में आता है आपको ये डिफाइन करना है, उसके बाद आपको ये फॉर्मूला लिख के आना है ऐसे एज इट इज है वही सेम चीज, लेकिन फिर भी आपको लिख के आना है। और यहाँ पे फर्क क्या है कि ये वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन है, सॉरी जो पूरा आपका ये सॉल्यूशन निकल के आ रहा है ना कि जो आपका एक लीटर सॉल्यूशन, क्योंकि ये आपने जब इसमें घोल दिया उसके बाद ही तो आपका सॉल्यूशन बना, तो ये जो आपका सॉल्यूशन है इसके अंदर आपका जो सॉल्यूट है वो कितने मोल प्रेजेंट है वही उस पूरे सॉल्यूशन की मोलैरिटी कहलाती है। यानी कि ये सॉल्यूशन इसमें कितने मोल हमारे सॉल्यूट घुस गए हैं, इसमें डिजोल्व हो गए हैं, वो इस पूरे सॉल्यूशन की हमारी मोलैरिटी कहलाएगा। उसको लिख इस तरह करते हैं, आपको ये अच्छे से आना चाहिए, पूरा लिख के आ जाओगे, ठीक है। देन सेकंड हमारा आता है मोल। तो यही मैंने आपको बताया कि ये हमारी एक फंडामेंटल यूनिट होती है जो मेजर करती है कि हमारा जो सबस्टांस है वो कितना प्रेजेंट होता है। अब इस मोल को निकालने के लिए क्या होता है कि जैसे हमारा ये मोल है, सॉल्यूट है, अब ये कितना दिया है सबस्टांस में। जैसे अगर मैं आपको एग्जाम्पल बताऊँ यहाँ पे, तो अगर आपको इसका एग्जाम्पल देखना हो तो मान लो कि जैसे हम ये हम पूरा बना रहे थे तो मान लेते कि ये हमारा NaCl था। अब NaCl का जो मॉलिक्यूलर वेट है वो हमारा होता है 58.44 ग्राम पर मोल, इतना पूरा मोल के अकॉर्डिंग ही लिख के आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे तो वैसे तो ये हमारे मोल के अकॉर्डिंग ही दिया जाता है, लेकिन अब मान लो जैसे हमें ये मोल डिफाइन करना है तो मान लो कि ये मैंने लिया NaCl, तो इसका मॉलिक्यूलर वेट ये हो गया। अब यहाँ पे मैंने इसको 40 ग्राम लिया, मान लो कि 40 ग्राम NaCl को मैं यहाँ पे हज़ार, एक लीटर है ना पूरा, तो हज़ार एम एल, यानी कि मान लो एक लीटर पानी बहुत ज़्यादा हो गया तो एक लीटर में मैं डिजोल्व करता हूँ। अब इसका कितना मोल लिख लेकर निकाल के देखते हैं। तो यहाँ पे हमें क्या करना है कि चालीस को हम यहाँ पे डिवाइड कर देंगे फिफ्टी एट पॉइंट फोर फोर में। क्यों किया? क्योंकि mole is equal to mass given, mass given हमने लिया चालीस। अब एक और याद रखना कि अभी हमने ये चालीस ग्राम लिया है, अगर हम चालीस एम जी लेते हैं देन उसको ग्राम में कन्वर्ट कर दे, तो हमने डायरेक्टली सिंपली आपको बनाने के लिए हमने ग्राम ले लिया और यहाँ पे हमने ग्राम पर मोल लिया है, तो पता है ये राउंड में है तो मोल हमारा ऊपर चला जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये भाई ग्राम, आ, ग्राम अपन नीचे मोल है तो ये ऊपर चला जाएगा। तो हम इसको कैलकुलेट करेंगे, लगभग अगर आप देखोगे तो जीरो पॉइंट सिक्स टू के करीब मोल हमें देखने को मिलेगा। तो हम सिंपल बोल सकते हैं कि यहाँ पर जो इसकी मोलर, मोल हमारा यहाँ पे, जो ये वाला एग्जाम्पल है यहाँ था, तो इसमें हमारा जो मोल है वो जीरो पॉइंट सिक्स निकल के आएगा। और वही यहाँ पे कि अगर हम इसकी मोलरिटी निकालनी होगी तो सिंपल हम यहाँ पे जीरो पॉइंट सिक्स लिख देंगे अपॉन नीचे थाउजेंड लिख देंगे, तो हमें यहाँ पे इसकी मोलरिटी निकल के आ जाएगी। तो आधा मैंने कैलकुलेट कर दिया, अब आधा आप इसकी मोलरिटी को जो है कमेंट सेक्शन में कैलकुलेट करके बताओ, ठीक है। देखते हैं कितने लोगों को आता है। तो यहाँ पर हो गया। अब हम सेकंड बात करते हैं मोलैलिटी के बारे में। तो सेम है यहाँ पे कि यहाँ पे हम इसकी मोलल कंसंट्रेशन बताते हैं और इसको हम स्मॉल एम से कैलकुलेट करेंगे, और इसमें भी सेम ही है कि हमें number of moles of solute को निकालना है, लेकिन किस में करना है कि यहाँ पे जो सॉल्वेंट है वो हमारा किलो में होगा। और एक और बात याद रखो, यहाँ पे क्या हुआ, मैंने सॉल्यूशन लिया था मोलैलिटी में, लेकिन जो मोलैलिटी है वहाँ पे हम सॉल्वेंट का यूज़ करते हैं, तो सॉल्वेंट का यूज़ करते हैं मोलैलिटी में और सॉल्यूशन का यूज़ करते हैं हम मोलैलिटी में। तो ये डिफरेंस है, आप इनको याद कर सकते हो। तो ये हमारा मोलर कंसंट्रेशन होगा, इससे डिनोट कर सकते हैं number of moles of solute dissolve in one kilogram solvent, इसका फॉर्मूला ये हो गया। और इसको भी आप इस तरह से कैलकुलेट कर सकते हो। मोल को कैसे करते हैं वो मैंने आपको बता दिया। देन थर्ड हमारा आता है नॉर्मेलिटी, इसको हम नॉर्मल कंसंट्रेशन नाम से भी जानते हैं और इसको हम कैपिटल एन से डिनोट करते हैं। अब इसमें क्या होता है कि it is defined the number of gram equivalent of solute dissolve per litre of solution. अब इसमें थोड़ी अलग चीज आती है कि इसमें हमें पहले जो है ग्राम इक्विवेलेंट निकालना होता है, यानी कि नॉर्मेलिटी हमारा होता है number of gram equivalent divided upon volume of solution in litre. जो हमारा मोलैरिटी में था नीचे वो सेम है, लेकिन ऊपर हमारा ग्राम इक्विवेलेंट आ गया। अब ग्राम इक्विवेलेंट को निकालने के लिए सबसे पहले हमें ग्राम इक्विवेलेंट वो निकालना पड़ेगा, मतलब ग्राम इक्विवेलेंट निकालना पड़ेगा, देन इसके नंबर निकालने पड़ेंगे। तो ग्राम इक्विवेलेंट होता है कि मॉलिक्यूलर वेट अपॉन एसिडिटी और बेसिसिटी। अब इसको ना आपको ये मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के हिसाब से शॉर्ट में है, इसको लॉन्ग में मैंने आपको एग्जाम्पल के साथ भी बताया है। नॉर्मल वही हिसाब मान लो कि जैसे मान लो हमारा NaCl था तो इसका ऊपर मॉलिक्यूलर वेट हम fifty eight point फोर फोर रखेंगे। और नीचे एसिडिटी बेसिसिटी क्या होती है, जैसे जो एन ए सी एल हमारा, जब हम इसको यहाँ पे तोड़ते हैं तो एन ए पॉजिटिव और सी एल नेगेटिव में जाता है। तो यहाँ पे देखा गया कि ना ये एसिड है ना ये बेसिक है, पूरा न्यूट्रल है, तो यहाँ पे हमारा सिंपल वन आ जाता है। तो इस केस में क्या होगा कि अगर इसमें कोई चार्ज नहीं है, नॉर्मल है, तो ये हमारा वन आ जाएगा और इस केस में जो हमारा ग्राम इक्विवेलेंट है वो हमारा fifty eight point four four हो जाता है, नॉर्मली है। अब यहीं पे मान लो कि अगर कोई चार्ज होगा, जैसे मान लो कैल्शियम का टू प्लस ये हो गया, तो इस केस में ये दो है, ये हमारा आ जाएगा नीचे। अगर इसी तरह हमारा किसी भी जो चार्ज है ना वो यहाँ नीचे आ जाता है, तो मॉलिकुलर वेट हमारा हो गया फिफ्टी एट पॉइंट, तो इसमें एन ए सी एल में हमारा कॉमन था तो ये ऊपर आ जाएगा। देन इसका जब हम नंबर ऑफ निकालेंगे तो जो वेट ऑफ सबस्टांस है, जो इक्विवेलेंट है वे है, तो मान लो हमने वही वाला एग्जाम्पल लिया, तो हमने वेट ऑफ सबस्टांस चालीस लिया था और नीचे इक्विवेलेंट वेट हमारा fifty eight point four four आया, तो इसके भी जो मोल नंबर है वो हमारे जीरो पॉइंट सिक्स निकलेगा। और जब हम इसको यहाँ पे रखेंगे तो वही वॉल्यूम हमारी यहाँ पे सेम आ जाएगी जो हमारी मोलैरिटी में आई थी। तो इस तरह हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, सिंपली हो गया। अब हम लास्ट बात करते हैं फॉर्मेलिटी के बारे में। तो ये हमारा नॉर्मेलिटी की तरह सेम है, बस वहां पे हमने क्या किया था, ग्राम इक्विवेलेंट निकाला था। अब देखो NaCl के केस में सेम निकल आया, लेकिन अगर कोई और होता ना तो ये मोलैरिटी से हमारा डिफरेंट ही निकल के आता है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे हम ग्राम फॉर्मूला वेट का यूज करते हैं। अब जो ग्राम फॉर्मूला वेट है वो पहले निकालना पड़ेगा, देन उसके नंबर हमें निकालने पड़ेंगे और इसको हम वन लीटर सॉल्यूशन में ऐड करते हैं। इसको हम एफ से डिनोट करते हैं, जो कैपिटल एफ होता है। अब इसके लिए जो हमारा डायरेक्ट फॉर्मूला क्या है कि number of formula weight of solute upon litre of solution, जो नीचे हमारा था ये इसका फॉर्मूला लिख सकते हैं। ये हमारा बहुत कम ही आता है, इतना नहीं आता है। देन हम बात करते हैं मोल फ्रैक्शन के बारे में। तो मोल फ्रैक्शन क्या होता है ना, ये आपके लिए जानना बहुत जरूरी है। तो जैसे सिंपली अगर मैं आपसे बोलूँ, इसका तो आप भाई एग्जांपल ही समझो कि जैसे मैं आपसे बोलूँ कि मान लो मेरे पास तीन चीज़ें हैं, एक ए है मेरे पास, एक बी है, एक मेरे पास सी है, और इन तीनों ने मान लो कोई सामान खरीदा टोटल, या चलो ना इसको बहुत सिंपल कर लेते हैं। मान लो मेरे पास एक मुझे सॉल्यूशन बनाना है और सॉल्यूशन बनाने के लिए मैंने क्या किया कि मैंने मान लो यहाँ चार ग्राम अपना लिया सॉल्यूट और इसको मैंने क्या किया चालीस ग्राम, चालीस ग्राम दोनों ग्राम ग्राम से लिए चालीस ग्राम सॉल्वेंट में मैंने ऐड कर दिया और उसके बाद मेरा जो पूरा है सॉल्यूशन बन के तैयार हो गया, ये बन गया। अब क्या होता है कि मान लो मुझे मोल फ्रैक्शन निकालना है, तो मोल फ्रैक्शन क्या होता है, अगर मुझे ये हमारा सॉल्यूट है, सिंपल है, ये हमारा सॉल्वेंट है, तो मोल फ्रैक्शन होता है कि हमें या तो इसका या इसका हमें परसेंटेज एक तरह से फाइनली निकालना होता है। तो मोल फ्रैक्शन के लिए क्या करेंगे कि जैसे मान लो इसको हम मान लेते हैं ए, इसको मान लेते हैं बी, तो जब हम क्या करेंगे एक्स इज इक्वल टू लिखेंगे तो ऊपर जिसका भी हमें निकालना है, मान लो अगर हमें ए का निकालना है तो ए डाला और नीचे हम क्या करेंगे दोनों को प्लस कर देंगे, ए प्लस बी कर देंगे। यानी कि एक तरह से मान लो कि आपको एवरेज निकालना है या आपको रेशियो निकालना होता है, तब हम इस पूरे को एवरेज लेते हैं। अब हमें यह पता लगाना है कि इन दोनों में, यानी कि मान लो ये चार ग्राम सॉल्यूट है, चालीस ग्राम हमारा सॉल्वेंट है, तो हमें ये पता लगाना है कि सॉल्यूट हमारा कितना इस्तेमाल किया गया है, यानी कि कितना परसेंटेज इसमें इस्तेमाल किया गया है। तो अगर मैं इसको कैलकुलेट करूं तो ए हमारा चार था और नीचे अगर हम दोनों को कैलकुलेट कर देंगे तो चार प्लस चालीस हमारा देखा गया कि चार अपॉन यहाँ पे चवालीस आएगा। और जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो लगभग आपका वन अपॉन ग्यारह ये आपका मोल फ्रैक्शन निकल के आएगा। यानी कि सिंपली हम बोलेंगे तो अगर आप इसको भी कैलकुलेट कर लोगे तो लगभग आपका 0.09 आएगा। तो आप सिंपली बोल सकते हो कि ये जो हमारा पूरा सॉल्यूशन बना ना, इस पूरे सॉल्यूशन के अंदर जो हमारा सॉल्यूट का पार्ट है वो सिर्फ हमारा 0.09 पर है यहाँ पे, ठीक है। अब वही है कि जब आपको इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो बस इसमें आप 100 का मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि सिंपली मैं क्या करूँगा, जो ये पूरी वैल्यू थी ना इसमें 100 का मल्टीप्लाई करना है, तो यहाँ पे पूरा सॉल्व करके जीरो पॉइंट जीरो नाइन आया। जब मैं इसको यहाँ पे 100 का मल्टीप्लाई कर दूंगा सिंपली यहाँ पे, तो जब मैं 100 का मल्टीप्लाई करूंगा तो ये मेरा 9% के करीब आ जाएगा। तो अब मैं सिंपली बोल सकता हूँ कि ये जो पूरा मेरा सॉल्यूशन बना है इसमें जो सॉल्यूट है वो मेरा 9% था। तो इस तरह हम यहाँ पे परसेंटेज को निकालते हैं कि भाई कितना परसेंट हमारा सॉल्यूट या सॉल्वेंट यूज किया गया है। अब मान लो मुझे यहाँ सॉल्वेंट का इस्तेमाल करना था तो मैं क्या करूंगा, बाई मान लो सॉल्वेंट का निकाला तो ऊपर मैं बी कर दूंगा, नीचे मैं ए प्लस बी दोनों को लिखूंगा। बी मेरा यहाँ पे 40 था, नीचे मेरा 44 ही आएगा सिंपल। तो जब 40 अपॉन 44 यहाँ पे हम करेंगे तो 40 डिवाइड बाई 44 आप भी करके देखो थोड़ा, तो यहाँ पे 0.9 आ जाएगा सिंपल। और इसको परसेंटेज में करोगे तो 90%, यानी कि देखा गया इन दोनों की तुलना में 10% हमारा नौ पॉइंट मतलब नौ परसेंट करीब हमारा ये यूज़ किया गया और लगभग 90% से ऊपर हमारा ये यूज़ किया गया। तो दोनों को देखोगे एवरेज हमारा 100% आ जाता है। तो इस तरह हम यहाँ पे मोल फ्रैक्शन का यहाँ पे निकालते हैं। अब हमारा आखिरी यहाँ पे आता है परसेंटेज कैलकुलेशन। सॉरी थोड़ा लेंदी हो रहा है, लेकिन आपको ये कैलकुलेशन सिखाना भी जरूरी है। बाकी हम इनको कभी लाइव क्लास में डिस्कस करेंगे, टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, ठीक है। तो Crash Course अगर ज्वाइन नहीं किया तो आप उसमें जा सकते हो। तो परसेंटेज कैलकुलेशन के बारे में अगर बात करें तो इसमें क्या है कि हम परसेंटेज में निकालते हैं। अब परसेंटेज में निकालने के लिए हमारे यहाँ पे तीन अलग अलग पार्ट होते हैं। एक होता है परसेंटेज वेट बाई वेट, फिर होता है परसेंटेज वॉल्यूम बाई वॉल्यूम, फिर आता है परसेंटेज वेट बाई वॉल्यूम। अब इसको मैं सिंपली आपको ऐसे समझा देता हूँ। यहाँ पे ये हमारा सॉल्यूट था, ये हमारा सॉल्वेंट था, ये हमारा सॉल्यूशन था। अब मान लो यहाँ पे पहला हमारा आता है weight by weight. Weight by weight में क्या है, ये भी हमारा सॉलिड है, जैसे मैंने अभी आपको एग्जांपल दिखाया था कि ये मेरा 4 ग्राम है, ये मेरा 40 ग्राम है, तो इन दोनों में हमारा वेट वेट है, तो ये हमारा हो जाता है वेट बाई वेट, यानी कि दोनों तब क्या हो हमारे सॉलिड हो, तो ये हमारे वेट बाई वेट आ जाते हैं। सेकंड हमारा आता है यहाँ पे वॉल्यूम बाई वॉल्यूम, तो वी बाई वी है, तो वॉल्यूम वॉल्यूम में क्या है कि ये भी हमारा लिक्विड है जो सॉलिड था, और सॉल्वेंट भी हमारा लिक्विड है। तो इसमें मान लो कि मुझे कोई सिरप वगैरह कुछ बनानी, तो मैंने इसमें मान लो कि 4 ग्राम ये लिया और 40 ग्राम मैं इसमें ऐड कर दिया, तो दोनों जब मेरे यहाँ पे लिक्विड लिक्विड होंगे तो उस टाइम मेरा वॉल्यूम बाय वॉल्यूम, क्योंकि लिक्विड को आप वॉल्यूम में कैलकुलेट करते हो और जो सॉलिड होता है उसको हम मास में कैलकुलेट करते हो, वेट में कैलकुलेट करते हो, सिंपल सा फंडा है। तो ये जो हमारा होता है ये होगा हमारा वॉल्यूम बाई वॉल्यूम का, और ये हो गया लास्ट में हमारा था वेट बाई वॉल्यूम। ये हमारा सिंपल है कि ये हमारा सॉलिड हमारा था एक मतलब सॉलिड में, और ये हमारा लिक्विड में था, यानी कि मान लो पानी था, तो हमने किसी भी ड्रग मान लो पैरासीटामोल हमने यहाँ लिया 50 ग्राम, उसको हमने यहाँ 1 लीटर पानी में घोल दिया, तो ये जो मेरा बनेगा ये मैंने बनेगा वेट बाई वॉल्यूम का। अब इनको निकालते कैसे इनका परसेंटेज, तो पहले हम एग्जाम्पल लेते हैं परसेंटेज वॉल्यूम बाई वॉल्यूम का। तो इसमें क्या है कि हमें ऊपर वेट बाई सॉल्यूट, नीचे वेट बाई सॉल्यूशन इंटू 100। तो यहाँ पे क्या करेंगे, ऊपर हमारा वेट ऑफ सॉल्यूट कितना था, यहाँ पे 4 ग्राम था, ठीक है, नीचे हमारा वेट ऑफ सॉल्यूशन। अब ये याद रखना है कि नीचे आपको तीनों में सॉल्यूशन लेना है, तो सॉल्यूशन देखो सॉल्वेंट 40 था, लेकिन जब हमने इन दोनों को जोड़ा तो हमारा 44 हो गया ना, तो नीचे हम यहाँ पे 44 लेते हैं, इंटू हम लास्ट में 100 कर देंगे। तो वही है कि जब आप इस पूरे को कैलकुलेट करोगे तो आपका जो परसेंटेज है वो जीरो पॉइंट जीरो साइन और ओवरऑल नाइन परसेंट आपका निकल के आएगा। तो नाइन परसेंट आपका यहाँ पे ये निकल के आ जाएगा, जो हमने एक एग्जाम्पल से देखा। तो सिंपली क्या है, जो आपका वेट है सॉल्यूट का वो नीचे आपका सॉल्यूशन का वेट और इधर कर दो, यानी कि जो मोल फ्रैक्शन में निकल रहा था वही सेम यहाँ निकलता है। सेम फंडा यहाँ पे हम बात करें वॉल्यूम के लिए, तो बस सिंपली है कि मान लो हमने यहाँ पे चार एम एल को चालीस एम एल में डाला तो ऊपर चार एम एल ले लो, नीचे चालीस और चार मिला के चवालीस हो गया, तो नीचे सॉल्यूशन। बस इतना याद रखना जो परसेंटेज कैलकुलेशन है कि नीचे आपको जो है ना कंप्लीट सॉल्यूशन का डालना है, यानी कि ये वाला डालना है। अब इसको कैसे समझोगे, वही बताया, मान लो ये मेरा अगर दस एम एल था और ये मेरा चालीस एम एल हमने पानी लिया, तो जब मैं इसको डोलूंगा ना, मिलाऊंगा यहाँ पे, तो टोटल मेरा पचास एम एल आ जाएगा। तो जब मैं नीचे यहाँ पे लिखूंगा तो मुझे पचास लिखना पड़ेगा, क्योंकि मैंने टोटल का लिखना है, जो सॉल्यूशन में दोनों मिल जाता है ना, और ऊपर आपको सिर्फ सॉल्यूट का निकला है। तो इस तरह आप इनका परसेंटेज यहाँ पे निकाल सकते हो। बाद में हंड्रेड का मल्टीप्लाई कर दो परसेंट कीजिए, और परसेंटेज हटाना होता है तो हंड्रेड का हम डिवाइडेशन कर देते हैं। और आखिरी में यहाँ आता है weight of solute by volume of solution. इसमें ऊपर हम सॉल्यूट का वेट लिखेंगे और नीचे जो भी सॉल्यूशन हमारा टोटल वो लिखेंगे और हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, हमें यहाँ पे परसेंटेज मिल जाएगा। तो इस तरह हम यहाँ परसेंटेज कैलकुलेट कर सकते हैं। और आखिरी में हमारा आता है पार्ट्स पर मिलियन वाला। तो ये सिंपल था, देखो पार्ट्स पर मिलियन का फंडा क्या है कि जैसे मान लो ये मेरा सॉल्यूशन बन के तैयार हो गया। अब यहाँ पे क्या हुई कि हमें ऐसे ही एकदम उमंग जड़ते हैं कि क्या करूँ कि अगर मैं क्या करूँ, इसमें मैंने पूरा सॉल्यूशन मिला दिया, सॉरी सॉल्यूट मिला के मैंने सॉल्यूशन तैयार कर लिया। अब मेरे मन में एकदम आया कि क्या करूँ अगर मैं इस वाले सॉल्यूशन को एक मिलियन पार्ट में यानी कि दस लाख पार्ट में डिवाइड कर दूँ। जैसे मान लो मैंने इसको क्या किया कि दस लाख पार्ट में डिवाइड कर दिया, तो अब आता है कि जब मैंने इसको दस लाख पार्ट में डिवाइड कर दिया ना, तो अगर मैं उसके एक पार्ट पकड़ता हूँ, मैंने ये पकड़ा, तो इसमें मेरा कितना अमाउंट ऑफ सॉल्यूट आया होगा, यानी कि जो सॉल्यूट मैंने डिजोल्व किया, हो क्या रहा था कि ये सॉल्यूट मैंने सॉल्यूशन में सॉल्वेंट में डाला और ये पूरा डिजोल्व होकर मेरा सॉल्यूशन बन गया। यानी कि अब एक्चुअल में जो सॉल्यूशन है उसमें हमारी दो बातें हैं कि जो हमारा सॉल्वेंट है और उसी सॉल्वेंट में हमारा सॉल्यूट डिजोल्व है, घुला हुआ है। तो बस क्या कर रहे हैं कि हम इस सॉल्यूशन को पूरा दस लाख पार्ट में डिवाइड कर दे रहे हैं और उसके बाद हम चेक कर रहे हैं कि जो इसका एक पार्ट है उसमें हमारा कितना अमाउंट ऑफ सॉल्यूट प्रेजेंट होता है, उसको यहाँ कैलकुलेट करते हैं पार्ट्स पर मिलियन में। और इसके लिए फॉर्मूला क्या होता है, देखो थोड़ी अतरंगी है लेकिन ये भी किया जाता है। क्या ऐसा किया किया जाता है, क्योंकि जब हमारा सॉल्यूट बहुत ज़्यादा मात्रा में या बहुत कम मात्रा में होगा तो आपको इन्हीं का यानी कि ये ten to the power six इनका आपको यूज़ करना पड़ेगा। तो इसको कैसे निकालेंगे, तो ऊपर आपको लिखना है मास ऑफ सॉल्यूट, नीचे आपको लिखना है मास ऑफ सॉल्यूशन जो हमारे यहाँ पे किया था पूरा वेट और वो वाला, और इनटू आपको कर देना है ten to the power six. और जब आप करोगे तो आपको यहाँ पे पार्ट्स पर मिलियन यानी कि एक मिलियन वाले पार्ट में यानी कि दस लाख में कितना सॉल्यूट का पार्ट प्रेजेंट होगा वो आपको यहाँ पता लग जाएगा। अब it use for very less quantity, जब बहुत ही ज़्यादा कम क्वांटिटी में हमारा कोई सबस्टांस होता है, कंसनट्रेशन होती है, तब हम इसका यूज़ करते हैं जिससे हम उसको तो हाई कर सके। तो I hope आपको ये पूरे के पूरे सब समझ आ गए होंगे। थोड़ा इंपॉर्टेंट था और लॉन्ग, क्योंकि ये शॉर्ट और लॉन्ग में आ जाता है, तो इसको हमने अलग से तीन पेज में किया है जो आपके दस नंबर के अकॉर्डिंग मोर देन इनफ है। और यहाँ पे ये आपका कमी आता है, लेकिन अगर आ जाता है तो ये आपका पूरा चार पाँच पेज का हो जाएगा जो आपको दस नंबर दिला सकता है। अब हमारे यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, describe the source sources of impurities in medicinal agent. तो ये ना दस नंबर में भी आता है, यानी कि आप समझ रहे हो कि फर्स्ट यूनिट हमारी ऐसी है जिसमें से दस दस नंबर वाले भी क्वेश्चन आते हैं, तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो अब हम बात करते हैं कि भाई इम्प्योरिटी एक्चुअल में क्या होती है। अब इसका एग्जाम्पल आप नॉर्मली समझो, भाई हम लोग किचन में बैठे थे और हम लोग मान लो मैगी बना रहे थे या कुछ भी खाना बना रहे थे, तो जब मैं खाना बना रहा था भाई अच्छा खासा सब चल रहा था, लेकिन क्या हुआ कि ऊपर से एक कोई भी मान लो गंदगी, मिट्टी, हवा चली बहुत तेज, या मान लो झाड़ू लगा रहे थे और उस गंदगी का पार्ट आके उसमें मिल गया, तो क्या अब आप उस मैगी को खाओगे? या सिंपल वही मान लो कि आपके पास क्या कि एक गिलास दूध है और आप उस दूध को पीने जा रहे हो या चाय को पीने जा रहे हो और एकदम उसमें कोई मक्खी आके गिर गई, यहाँ पे मक्खी आके दो चार मक्खी आके उड़ती हुई गई और उसमें आके गिर गई, तो क्या आप अब उस चाय का या उस सब्जी को खाओगे? नहीं, क्योंकि बहुत लोग वही निकाल के खा जाते हैं, लेकिन वो अलग मैटर है। लेकिन यहाँ आप उसको खाओगे नहीं, क्यों? क्योंकि ये जो है ना मक्खी है वो वैसे तो सही है लेकिन इस चाय का पार्ट नहीं है, और जब इस चाय का पार्ट नहीं है तो इस चाय के लिए क्या हो जाएगा कि ये मक्खी हमारी हो जाएँगी इम्प्योरिटी, यानी कि गंदगी। यानी कि बहुत लोग जैसे हम लोग कहते हैं मक्खी पड़ गई हटा निकाल के पी जा, लेकिन जो अमीर वैसे होंगे वो कहेंगे ओ नो इसमें तो गंदगी आ गई, it is too dirty, it is too वो। तो यहाँ पे क्या है कि Impurities बोलेंगे लोग इसको। तो ये जो हमारी Impurities है, यानी कि सिंपली हम बोले जाए तो Impurities क्या है कि Impurities एक्चुअल में हमारे उस वाले सबस्टांस का पार्ट ना होके उसके अलावा कुछ और होगा जो उस पार्ट को खराब कर रहा होगा या फिर गंदा कर रहा होगा। जैसे हमारी चाय है तो चाय के अंदर जो ये मक्खी पड़ गई है, ये मक्खी उस चाय के लिए इम्प्योरिटी है क्योंकि वो मक्खी चाय का पार्ट नहीं है और चाय को खराब कर रही है या चाय को गंदा कर रहा है। वही मक्खी वगैरह कर दे तो फिर कोई उसका यूज़ नहीं करेगा। तो इसी तरह हम डिफाइन कर सकते हैं कि these are unwanted foreign substances. अब अनवांटेड क्यों है? क्योंकि भाई हम लोग चाहते थोड़ी थे कि हमारे चाय में आके मक्खी गिर जाए, वो तो अनवांटेड है ना कि हम नहीं चाहते थे लेकिन फिर भी गिर गई, इसीलिए हमारी एक तो अनवांटेड है, दूसरा फॉरेन सब्सटेंस है। फॉरेन का मतलब क्या होता है कि कोई बाहर का है, जो चाय का पार्ट नहीं है, चाय के लिए वो फॉरेन हो गया यानी कि बाहर का हो गया, which are present in pharmaceuticals and make it impure. अब ये मेनली क्या है कि जैसे मान लो यहाँ तो मैंने एग्जाम्पल दिया, अब जैसे बड़ी बड़ी कंपनियों में मान लो सिरप बन रहा है, अब जब सिरप बन रहा है तो सिरप के अंदर अगर आके कुछ भी ऐसा गिर जाता है तो उस पूरे सिरप को वो खराब कर देगा, क्योंकि उस सिरप का पार्ट नहीं है तो ऐसा खराब कर देगा और देन आप उस सिरप का यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि भाई चाय नहीं है कि आपने निकाल के पी गए, यहाँ पे वो पूरा का पूरा सिरप आपका खराब हो जाएगा, क्योंकि वो कोई भी बैक्टीरिया वायरस होगा, मान लो कुछ भी हो गया तो वो उसको खराब कर सकता है और वो अगर आप उसका बाद में यूज़ करते हो एज अ मेडिसिन तो आपको और नुकसान कर सकती है। तो ये इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप इसका बाद में यूज़ ना करो, तो ये उसको इम्प्योर कर देती है। तो जो ऐसे सबस्टांस है जो बाहर से आए हुए हैं और हमारे फार्मास्यूटिकल्स के अंदर आके उनको ख़राब कर दे रहे हैं, तो उन्हीं को हम इम्प्योरिटी बोल देते हैं। अब इम्प्योरिटी में लोअर द क्वालिटी, ये हमारी फार्मास्यूटिकल की क्वालिटी को कम कर सकते हैं, हमारे उसमें टॉक्सिसिटी कॉज कर सकते हैं, यानी कि कुछ जहरीलापन, जैसे मान लो कोई दवाई में जहर मिला दो तो जहर एक तरह से हमारा बाहर का पार्ट है तो वो भी उसको खराब कर सकता है। इट कैन बी रिमूव्ड और मिनिमाइज थ्रू वेरियस मेथड। अब इसको हम भाई कम भी कर सकते हैं और ठीक भी कर सकते हैं। अब इसमें कुछ मेथड जैसे फिल्ट्रेशन हो गया, प्योरिफिकेशन हो गया, क्वालिटी कंट्रोल हो गया, इनका यूज़ करके हम इसको ठीक भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि सारा खराब ही होता है, वो डिपेंड करता है कि इम्प्योरिटी कितनी सीवर, सीवर है। अगर ज़्यादा ही डेंजर है, घातक है, तो उसको हम फेंक देंगे, अगर कम है छोटा मोटा तो आप कर दोगे। वही हिसाब है जैसे मान लो पानी आपका कम कीमती है तो पानी में अगर आपकी मक्खी गिरती है आप पूरा पानी फेंक दोगे, लेकिन वही दूध या चाय में गिरती है तो आप मक्खी को फेंक देते हो। वो जरूरी है आपने हिसाब वो सुना ही होगा। तो यहाँ पे सिंपली जैसे मान लो ये हमारा कोई भी एक सॉल्यूशन था हमारा यहाँ पे पूरा का पूरा ड्रग था और ये इम्प्योरिटी हमारी इसके अंदर चली गई रेड रेड कलर में, तो ये हमारा पूरा खराब हो गया। तो फार्मास्यूटिकल सॉल्यूशन प्लस इम्प्योरिटी हो गया, तो ये हमारा पूरा इम्प्योर हो गया। और जो इसको इम्प्योर कर रहा है उसी सब्सटेंस को हम यहाँ पे इम्प्योरिटी बोल देते हैं। अब एग्जाम्पल जैसे लीड हो गया, कैल्शियम हो गया, आर्सेनिक हो गया, आयरन हो गया, क्लोराइड हो गया। अब हम बात करते हैं सोर्सेस ऑफ इम्प्योरिटी के बारे में कि आखिर ये इम्प्योरिटीज हमारी आ कहाँ से सकती है। अब impurities in drug product may be obtained from various sources, बहुत सारे सोर्सेज के द्वारा हमें ये मिल सकती है। अब ये या तो जब मैन्युफैक्चरिंग यानी कि जब हम दवा को बना रहे थे उस टाइम पे, जो जो रॉ मटेरियल का हम यूज़ कर रहे थे दवा को बनाने के लिए उस टाइम पे, जैसे मान लो यहाँ पे हम चाय बना रहे थे, या तो बन रही थी उस टाइम गिर गई जाके, यानी कि बड़ी कढ़ाई में गिर गई, या क्या हुआ कि हमने जो दूध लिया था या जो हमने पानी इसके अंदर डाला चाय बनाने के लिए, उस पानी के अंदर अगर मक्खी हो तो, तो रॉ मटेरियल हमारा अगर खराब हो, या कोई और एक्सीपिएंट हमने चाय पत्ती डाली, चीनी डाली, तो मान लो चीनी के साथ चींटियां चली गई, तो ये एक्सीपिएंट वगैरह हो गया, या कुछ एक्सीडेंटली हमको पता ही नहीं चला, हम ऐसे चल रहे थे ऊपर से आके एकदम मक्खी गिर गई, एक्सीडेंटली हो गया, तो ये हमारे कंट्रोल में नहीं है, तो इस तरह से इम्प्योरिटी ऐड हो सकती हैं। अब ये कुछ हमारे कॉमन सोर्सेज हैं जो हमारे किसी भी सब्सटेंस को इम्प्योर कर सकते हैं। बाकी चलो इनको पढ़ते हैं। पहले ये बताओ कि इतनी लेट हो गया और अब तक वीडियो कौन-कौन देख रहा है भाई लगातार, क्योंकि 40-45 मिनट की वीडियो लगातार कौन देख रहा है ये भी आसान बात नहीं है। और आपको लग कैसा रहा है भाई, समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा, मजा आ रहा है पढ़ने में कि नहीं आ रहा है, ये आप कमेंट करके बताओ, ठीक है। फटाफट आप लोग रिव्यू देखते हैं और analysis की डेफिनेशन कमेंट करके लिखो, मैं उसको लाइक भी करूंगा, आपके साथ कॉन्टैक्ट करते हैं। अब हम पहला हमारा आता है raw material employed in manufacture, फिर आता है रिएजेंट यूज, फिर आता है process method, environment related, defect, manufacturing hazard, storage, accidental या अडल्ट्रेशन। एक एक करके सभी को समझ लेते हैं। पहले हमारा आता है रॉ मटेरियल। तो वही सिंपल है कि कई बार क्या होता है कि जो रॉ मटेरियल का हम इस्तेमाल करते हैं ना नए प्रोडक्ट को बनाने के लिए, तो कई बार वो रॉ मटेरियल में ही इंप्योरिटी होती है, जिसकी वजह से जो हमारा फाइनल प्रोडक्ट बनता है वो भी हमारा खराब बन जाता है। अब इसमें जैसे लीड होता है, कॉपर होता है, सिल्वर होता है ना, तो इनका कुछ पार्ट आ जाता है। अब जो लीड वगैरह है ना ये हमारे लिए डेंजरस होते हैं, तो ये अगर हमारे किसी भी इसमें आ जाते हैं सबस्टांस में, तो ये हमारे पूरे सबस्टांस को खराब कर सकते हैं। तो रॉ मटेरियल हो गया। सेकंड हमारा आता है रिएजेंट यूज इन मैन्युफैक्चरिंग। अब जब हम कोई सबस्टांस बनाते हैं तो उस टाइम पे ना हमें कुछ केमिकल्स का यूज करना पड़ता है और उन्हीं केमिकल्स को हम यहाँ पर रिएजेंट बोल देते हैं। तो impurities occur from reagent if they are not washed properly and contaminated final product. अब जैसे जिन रिएजेंट का हम यूज कर रहे थे उनको हमने अच्छे से साफ सफाई नहीं की। अब जैसे मान लो आप लोग वही है चाय पत्ती मान लो चाय छान रहे थे और आपने चाय पत्ती जो आपकी छलनी होती है या जो आपका पतीला था उसको अगर आपने साफ नहीं किया, उसको अच्छा नहीं किया, तो उसमें हो सकता है कि कुछ गड़बड़ी आ जाए। तो ये इस तरह जो आपका रिएजेंट है उसको आपको प्रॉपर वॉश करना पड़ेगा, सुखाना पड़ेगा, तब जाके होगा। अब जैसे एग्जाम्पल हमारा होता है अमोनिएटेड मरकरी प्रेसिपिटेट होता है, तो ये एक इंप्योरिटी हमारी आ जाती है अगर आप उसको प्रॉपर फिल्टर आउट नहीं करोगे। देन थर्ड हमारा आती है प्रोसेस, यानी अगर आपने कुछ गलत मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस मतलब इस्तेमाल कर ली, या मान लो कि आपने थोड़ी बहुत ढील दे दी, जैसे होता है ना भाई ढील नहीं देनी है, तो जब आप उस प्रोसेस को बना रहे थे तो बनाते टाइम मैन्युफैक्चरिंग के टाइम पे अगर कुछ ढील हो गई या उस टाइम पे अगर कोई इंप्योरिटी ऐड कर जाती है तो उसको हम बोलते हैं प्रोसेसिंग के टाइम पे। तो ये थर्ड मेथड मतलब थर्ड सोर्स है जहां से हमारी इंप्योरिटी हमारे किसी भी फॉर्मुलेशन में ऐड होती है। तो ये हमारी इंप्योरिटी हो गई। अब ये किसी केमिकल प्रोसेस की वजह से या किसी फॉर्मुलेशन की वजह से हो सकती है। एग्जाम्पल जैसे ऑक्सीडेशन है तो ये केमिकल है, यानी कि ऑक्सीडेशन हो जाता है एनवायरनमेंट का ऑक्सीजन मान लो सब्सटेंस में आ गया और वो ऑक्सीजन रिएक्ट करके उस सब्सटेंस को खराब कर सकता है, उसको हम ऑक्सीडेशन यहाँ पे बोल देते हैं। देन फोर्थ हमारा आता है एनवायरमेंटल रिलेटेड। इसमें क्या है कि जैसे हमारा जो एटमॉस्फेयर है तो उसमें भी ढेर सारी गैसेस प्रेजेंट होती हैं। तो अगर कोई आप सेंसिटिव चीज़ बना रहे हो और उसको आपने प्रॉपर कॉन्टामिनेट, यानी कि एक असेप्टिक एरिया होता है इस तरह का, और उसमें कोई भी बाहर की एयर नहीं, उसमें जो हवा आती है ना वो भी छन छन के आती है हेपा फिल्टर के द्वारा। तो अगर मान लो उसके अंदर आप करें लेकिन आपने कहीं बाहर किया और वो हवा कैसे भी लीक कर गई, या मान लो कोई बाहर से आया गेट खुला रह गया, तो किसी भी रीजन से अगर मान लो वो एनवायरनमेंट में कुछ गैस जैसे एच टू एस हो गई, हाइड्रोजन सल्फाइड हो गई, सल्फर ये हो गई, तो सल्फोनिक एसिड, ये अगर यहाँ पे कोई sulphuric acid अगर आके आपके उसमें घुस जाती है जो आपका प्रोडक्ट होगा तो आपको ख़राब कर सकती है। तो एनवायरनमेंट में से भी हमारी इंप्योरिटी आके ख़राब कर सकती है। फिर डिफेक्ट आ गया कि due to defect occur during manufacturing. अब जैसे ही जब आप काम कर रहे थे तो आपने मिक्सिंग अच्छे से नहीं की, प्रेशर आपने कम किया, पीएच गड़बड़ कर दी, टेम्परेचर गड़बड़ कर दी, तो उस टाइम कोई डिफेक्ट आ गया तो वो भी एक सोर्स हो गया। फिर मैन्युफैक्चरिंग हजार्ड्स, इसका मतलब क्या है कि जैसे जो हमारे मटेरियल है, जैसे मान लो जब आप मिक्स कर रहे थे तो आप ढेर सारे कुछ ग्लास का, कुछ प्लास्टिक का, कुछ मेटलिक, इन सब का यूज़ करते हैं। तो इनकी मिक्सिंग के टाइम पे मान लो कि अगर कोई भी इनकी गंदगी ऐड हो गई, कोई ग्लास, मेटलिक या प्लास्टिक, कुछ भी इनका छोटा सा पार्ट टूट के लग गया, किसी इक्विपमेंट का टूट के लग गया, तो अगर ऐसा कुछ लगता है तो वो भी एज अ इम्प्योरिटी हमारी कहलाती है। जैसे कई बार क्या होता है ना कि जब हम ग्राइंडर का यूज़ करते हैं ना, मिक्सी का, जिसमें हम कोई सेक वगैरह बनाते हैं, तो कई बार होता है कि मिक्सी का वो जार टूट जाता है, उसके अंदर का पार्ट उसमें रह जाता है, या जो रबड़ होती है ना वो गल गल के उसमें लगती है, तो वो भी इम्प्योरिटी की तरह काम करता है, जो ओवरऑल एरर हमारे ला सकते हैं। अब इसमें बेसिकली सबसे ज़्यादा, क्योंकि इसमें गंदगी का खेल है, तो हमारे माइक्रोबियल का कॉन्टामिनेशन हो सकता है, क्रॉस कॉन्टामिनेशन, या जब आप पैकिंग करते हो तो उस टाइम भी ये हो सकती है। फिर स्टोरेज का क्या है कि जब आपने इंप्योरिटी को स्टोरेज के लिए रख दिया तो उस टाइम पर कोई गंदगी, कोई बॉडी, कोई एनिमल कुछ आ सकता है, इसलिए स्टोरेज भी आपको अच्छे से रखना चाहिए। तो अगर आपका फिजिकल इंस्टेबल हो गया, टेम्परेचर ज़्यादा कि धूप में ज़्यादा रख तब खराब हो सकता है। और एक्सीडेंटल में क्या है कि धोखे से आपको पता ही नहीं चला और कोई टॉक्सिक सबस्टांस आके आपके उसमें ऐड हो गया, तो ये एक्सीडेंटल है जिसके बारे में आपको नहीं पता होता। जैसे एक्सपेंसिव हमारा पोटेशियम ब्रोमाइड होता है वो एडल्टर हो जाता है एन के साथ में, तो ये एक्सपेंसिव है, ये हमारा चीप है यानी कि सस्ता होता है, लेकिन इसका कुछ पार्ट इसमें ऐड हो जाता है, तो ये एक्सीडेंटल है, आपको पता नहीं चलेगा, इतने सेम होते हैं कि ऐड हो जाते हैं। और आखिरी में हमारा इफेक्ट देखा जाए, मतलब क्या है कि अब मान लो कि जैसे इंप्योरिटी अगर ऐड हो गई तो वो क्या क्या नुकसान पहुंचा सकती है। तो अगर इंप्योरिटी इवन अगर स्मॉल इंप्योरिटी भी ऐड हो गई तो अगर कोई बैक्टीरिया वायरस है तो वो तो ग्रोथ कर जाएगा, लेकिन अगर कोई इंप्योरिटी रह जाती है तो वो एक तो आपको टॉक्सिक इफेक्ट कॉज कर सकती है, आपके सबस्टांस की सेल्फ लाइफ खराब कर सकती है, यानी कि सबस्टांस की क्वालिटी डाउन कर देगी, फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज आपकी बदल सकती है, फिर थेरापेटिकली इनएक्टिव यानी कि जो सबस्टांस अपना असर दिखाने वाला था वो असर उसका खत्म हो सकता है, और इवन उसके कलर, टेस्ट या फिर टेस्ट को चेंज कर सकती है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो ये इंप्योरिटी वाला बहुत इंपॉर्टेंट था कि क्या होती है, कुछ अलग चीज़ होती है, और ये कुछ मेथड थे रॉ मटेरियल, हमारे जो रॉ मटेरियल में आ गया रेजेंट जो केमिकल हम यूज़ करने वाले थे उनको हमने प्रॉपर वॉश नहीं किया, प्रोसेस मेथड यानी कि जो आप प्रोसेस कर रहे थे मेथड उनको गलत चुन लिया, उसकी वजह से कोई इंप्योरिटी ऐड हो गई, इन्वायरमेंट से हमारे कुछ गैसेस ऐड हो जाती हैं, डिफेक्ट क्या है कि कुछ इक्विपमेंट या कुछ हमारा गड़बड़ हो गया, मैन्युफैक्चरिंग हजार्स क्या है कि कुछ हमारे मैन्युफैक्चरिंग के टाइम पर कुछ ऐसी गड़बड़ हो गई जैसे प्लास्टिक या कुछ ऐड हो गया, वो स्टोरेज आपने सही से नहीं किया, या आपने प्रॉपर जो कंडीशन है कूल किसी को ठंडे में चाहिए, धूप से बचाना, तो वो सब नहीं किया तब खराब हो सकता है। और एक्सीडेंटल एडल्ट्रेशन क्या है कि हमको पता ही नहीं है और वो हमारे साथ हो जा रहा है, और अगर ऐसा कुछ होता है तो नुकसान क्या होता है ये भी मैंने आपको बता दिया। तो ये थे हमारे एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब हमारे कुछ क्वेश्चन आते हैं लेकिन ये थोड़ा शॉर्ट में आते हैं, इतने ज़्यादा नहीं आते हैं। तो पहले हमारा आता है difference between primary and secondary solution, और इसके बारे में चलो बात करते हैं। तो देखो जब आप जैसे जब आप टाइट्रेशन करोगे, अब मैं थोड़ा सा आपको टाइट्रेशन के बारे में बता देता हूँ। तो देखो इसको इस तरह समझो कि जब आप लैब वगैरह में जाओगे ना, आपको इस तरह के इक्विपमेंट दिखेंगे। तो ये आपका ब्यूरेट होगा, ये आपका कॉनिकल फ्लास्क होगा, और यहाँ से आप इसकी टाइट्रेशन करोगे, मतलब थोड़ा थोड़ा इसको फिल करोगे, यहाँ से इसके ओपन करोगे, जो स्टॉप किया हुआ है थोड़ा थोड़ा निकलेगा, नीचे जाएगा और इसका कलर चेंज होगा। आप थोड़ा इसको इस तरह हिलाओगे भी, तो ये सब काम करते हो। तो जब आप standardization करते हो ना, तो इसके लिए आपको केमिकल की जरूरत पड़ती है। अब स्टैंडर्ड सॉल्यूशन की जरूरत पड़ती है जो आपके इसके टाइट्रेशन में हेल्प करता है। अब क्या होता है यहाँ पे कि एक हमारा होता है स्टैंडर्ड सॉल्यूशन जो हमारे इंडियन फार्माकोपिया की तरफ से मतलब पूरा बनाया गया है और वो एकदम फिक्स है कि भाई ये ठीक होगा, इसमें जो भी सॉल्यूशन बनाए, मान लो जैसे हम बोलते हैं कि ये हमारा जीरो पॉइंट वन एन का हमारा एन ए सी एल सॉल्यूशन है या हमारा Oxalic acid है, कोई भी हमारा सॉल्यूशन एग्जाम्पल के लिए मान लो, तो ये हमारा स्टैंडर्ड है, हम इसको मानते हैं कि भाई बिल्कुल ये हमारा स्टैंडर्ड है, फिक्स है। तो इनको हम बोलते हैं प्राइमरी स्टैंडर्ड सॉल्यूशन, जो हमारे फिक्स होते हैं, एक्यूरेट होते हैं और उनको standardization करने की जरूरत नहीं होती है, मतलब वो हमारे एक्यूरेट हैं, ठीक है। अब क्या होता है कि जब हमें कोई भी परफॉर्म करने होते हैं लैब में या कहीं पे, तो भाई हम बिल्कुल इनका इस्तेमाल नहीं करते क्योंकि ये एक तो कीमती होते हैं, महंगे होते हैं और बहुत ज़्यादा स्टैंडर्ड होते हैं, इतने की हमें ज़रूरत नहीं होती। तो हम क्या करते हैं कि मान लो हम क्या करेंगे, इसमें से हमने एक एम एल लिया, उसको हमने यहाँ पे निकाला और यहाँ हमने पचास एम एल पानी और डाल के और इसको हमने बना दिया। तो अब ये जो सॉल्यूशन बनाया ना, इसको हम बोलते हैं सेकेंडरी स्टैंडर्ड सॉल्यूशन, यानी कि प्राइमरी हमारे वो होते हैं जो स्टैंडर्ड होते हैं, प्रॉपर यहाँ से बनाए गए हैं, और सेकेंडरी वो सॉल्यूशन होते हैं जो हमारे इसी प्राइमरी की मदद से बनाए जाते हैं और स्टैंडर्ड किए जाते हैं, यानी कि इसकी मदद से इनको भी स्टैंडर्ड कर दिया जाता है, यानी कि ये भी हमारे स्टैंडर्ड सॉल्यूशन हो जाते हैं। देन फर्दर जो हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं वो क्या करेंगे, हम इस वाले सॉल्यूशन का यूज़ करेंगे, ना कि इसका करेंगे, क्योंकि ये प्राइमरी है तो हम सेकेंडरी सॉल्यूशन का मोस्टली आप लैब वगैरह में जो करोगे ना, आपको सेकेंडरी सॉल्यूशन ही दिए जाएंगे जिनकी मदद से आप सारा कुछ काम करने वाले हो। तो प्राइमरी क्या है कि ये हमारे वो सॉल्यूशन है जो हाईली प्योर होते हैं, प्योर रिएजेंट है और उनकी कंसंट्रेशन हमें एक्यूरेटली नोन होती है और जो फर्दर आगे मतलब standardization नहीं किए जाते, जैसे सोडियम कार्बोनेट Oxalic acid हो गया, तो ये तो चलो ये मतलब हमारे सेकेंडरी में भी मिल जाते हैं, ऐसा नहीं है कि प्राइमरी में, लेकिन ये मेनली हमारे प्योर माने जाते हैं। इसके बाद सेकेंडरी में बात करें तो ये हमारे वो सॉल्यूशन है जो लेस स्टेबल होते हैं और लेस स्टैंडर्डाइज होते हैं, और इनको मतलब लेस स्टेबल होते हैं और इनको स्टैंडर्डाइज करने के लिए हम प्राइमरी स्टैंडर्ड सॉल्यूशन का यूज़ करते हैं, जो मैंने यहाँ पे किया कि इनके मुकाबले तो भाई ये कम स्टेबल है क्योंकि ये एकदम प्योर है, ये इसी से बनाया गया है और इनको बनाया भी इसी से गया है, तो इनको standardization हम क्या करते हैं, इस प्राइमरी सॉल्यूशन की मदद से करते हैं। तो वही यहाँ पे लिखा है कि इन सेकेंडरी को हम प्राइमरी स्टैंडर्ड मदद से हम क्या करते हैं, स्टैंडर्डाइज करते हैं। अब इनको हम देन बाकी अदर सब्सटेंस इन सब के लिए यूज करते हैं जो भी हमें बाकी का काम करना है। एग्जाम्पल जैसे sulphuric acid हो गया, potassium permanganate हो गया, ये हमारे सेकेंडरी हो जाते हैं। तो ये सब डिटेल्स आप बात जाके जो हमारी लॉन्ग वीडियो वो देख लेना, ये आपके स्टैंडर्ड इंपॉर्टेंट के हिसाब से डिफरेंस हो गया जो मोस्टली दो नंबर में आता है, आपके लिए मोर देन इनफ है।
तो वैसे तो ये वाले क्वेश्चंस हमारे दो नंबर में ही आता है, आपको किसी डिफाइन करने को, अगर पाँच या सात में आता है तो देखो पहले इसको लिखना फिर इसको लिखना, और इसका जो मैंने ये बताया है ना, अगर आप इस तरह ये ये बनाकर आ जाओगे तो आपका ये नंबर के अकॉर्डिंग फिलफुल हो जाएगा, ठीक है। तो वैसे शॉर्ट में ही आता है, एक आध बार चांस होता है कि लॉन्ग में आ जाता है, तो एक बार आप इसको लॉन्ग वाली सिलेबस की वीडियो उनको भी तो देखोगे ही ना, उनको भी अच्छे से करोगे तो वो आप देख लेना। अब हम बात करते हैं difference between accuracy and precision. ये भी वैसे हमारे शॉर्ट में ही आते हैं, लेकिन थोड़ा समझ लेते हैं कि accuracy और precision एक्चुअल में होता क्या है। अब accuracy और precision को समझने के लिए हम एक एग्जांपल समझते हैं। अब जैसे मान लो वही आप कनेक्ट करेगा हो गया अब तक पैरासीटामोल 500 mg से, तो क्या किया कि जब हमने इसको चेक किया, यानी कि हम इसको चेक करना चाह रहे थे कि इसके अंदर एक्चुअल में हमारा कितना अमाउंट है, तो हमने 10 यानी कि 10 बार इसको हमने चेक किया अलग अलग तरीकों से, यहाँ पे 10 बार, तो हमारी वैल्यू इस तरह निकल के आई कि पहले हमारी निकली 480, फिर 490, फिर 498, फिर और देखा तो थोड़ा सा ज़्यादा 501 निकला, 503 निकला, 490 निकली, 480 निकली, 490, फिर 495, फिर 490, इस तरह हमारी यहाँ पे कैलकुलेशन निकल के आई। अब यहाँ पे एक्चुअल में accuracy और precision का मतलब क्या होता है, accuracy को बोलते हैं हम एक्यूरेट, कि भाई तुम कितने एक्यूरेट हो। इसका मतलब क्या होता है, तो एक्यूरेट का मतलब है कि भाई कोई कितना सही है। इसका मतलब क्या है कि जैसे ही हमारा 500 mg है ना, तो इसके अप्रोक्स यानी कि इसके कितना क्लोज कोई वैल्यू गई है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे 480 दूर है, 490, 498 भाई इसके क्लोज गई है, लेकिन और हम पास देखते हैं इसमें और इसमें दो का डिफरेंस है, लेकिन ये 501 है ना, ये हमारी इसके और पास हो गई, क्योंकि इसमें और इसमें सिर्फ एक का डिफरेंस है। तो अगर हमें इसकी accuracy बोलनी होगी ना, तो जो हमारी वैल्यू है इसमें 501, वो हमारी इसकी accuracy हो जाएगी। क्यों हो जाएगी? क्योंकि ये हमारी सबसे ज़्यादा क्लोज है। क्या है हमारी सबसे ज़्यादा क्लोज वैल्यू है अपनी जो स्टैंडर्ड वैल्यू है उसके, तो इसको हम बोल देते हैं accuracy. तो सिंपल अगर देखा गया कि accuracy हमारी क्या होता है कि it is the closeness और correctness of the measured value to the standard और ट्रू वैल्यू, यानी कि ये जो हमारी एक्चुअल वैल्यू है उसकी कितने करीब वाली जो वैल्यू होती है उसी को हम यहाँ पे ट्रू वैल्यू या स्टैंडर्ड वैल्यू के जो करीब होती है उसको हम यहाँ पे accuracy बोल देते हैं। और precision क्या होता है, आप देखो जैसे हम बार बार, अब ये तो एक बार आई है, ये भी हमारी दो बार आई है, लेकिन और हम देखें तो 480 एक बार आया, 490 आया, फिर यहाँ देख रहे थे 503, फिर 490 एक बार आया, 480 भी दो बार आ गया, लेकिन फिर 490 आया, फिर 490 आया। तो हम यहाँ ये देख रहे हैं कि जब हम कैलकुलेट कर रहे हैं 10 बार कैलकुलेट में चार बार हमारा 490 आया, तो हम यहाँ पे एक आइडिया लगा सकते हैं कि भाई जो 490 वैल्यू है ना वो हमारी precision है, यानी कि हो सकता है कि एक्चुअल में जो हमारा ड्रग है वो 490 हो, क्योंकि ये हमारा बार बार आ रहा है। तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं कि भाई सिंपल सी बात है कि 10 बार किया तो चार बार ये वैल्यू आ रही है कैलकुलेट करने के बाद, तो हमें पता चल रहा है कि ये क्या है, इसकी वो है। तो यहाँ पे ये बोला गया है कि accuracy हमारी वो वैल्यू है जो इस ट्रू या स्टैंडर्ड वैल्यू के जितने करीब हो। तो वैसे ये भी करीब है, लेकिन इससे भी करीब हमारी 501 वैल्यू है, तो 501 हमारी इसकी accuracy है। और precision के बारे में बात करें तो जो वैल्यू बार बार रिपीटेड मोड पर यानी कि बार बार हमें देखने को मिल रही है, जैसे 490 हमने कैलकुलेट किया तो ये हमारी इसकी precision हो जाएगी। तो ये एग्जांपल आप देख सकते हो कि it is defined at it is the closeness correctness of measured value हो गया accuracy, और it is defined at is the repeated value of measurement और closeness of multiple observation to each other, यानी कि जो सबसे ज़्यादा क्लोज है वो हमारी हो जाएगी ये वाली, ठीक है। अब यहाँ सिंपल लिखा गया it is express as percentage और एब्सोल्यूट डिफरेंस, ये हमारा परसेंटेज एब्सोल्यूट इसमें लिखा जाता है। It is about the quality of result, ये हमारी किसी भी उसकी क्वालिटी को मेजर करता है कि भाई कौन कितना करीब है, तो उसकी क्वालिटी को मेजर करेगा, और इसको हम कैलिब्रेशन के द्वारा इंप्रूव भी कर सकते हैं। और जो हमारा precision है ये बेसिकली एक्सप्रेस किया जाता है किसी की रेंज और स्टैंडर्ड डेविएशन निकालने के लिए, ये सब आपका लो-, बाद में डिटेल्स में आएगा, और ये भी हमारी किसी की क्वालिटी में ही हेल्प करेगा। बाकी इसको भी हम इंप्रूव कर सकते हैं by increasing the number of measurement और मोर प्रैक्टिस, यानी कि बार बार हम इसको और कैलकुलेट करके हम इस precision को भी और ठीक कर सकते हैं। तो सिंपल कैसे किया, तो मान लो कि हमारी वैल्यू 480 490 ये आ रही थी, हमने क्या किया अगली बार अपना जो इक्विपमेंट था उसको अच्छे से कैलिब्रेट किया, तो जब कैलिब्रेट करके देखा तो हमारा 501 या चार नाइन सौ आया, तो हमने एक तो ठीक किया जो हमको accuracy को आते ठीक कर सकते हैं। Precision में क्या कर रहे हैं कि जैसे अगर मैं 5 बार का लूँ, सिर्फ 5 बार का अगर मैं सिंपल लेता हूँ तो यहाँ पे देखो एक बार और सिर्फ एक बार 490 आया, तो हमें क्या चाहिए था कि precision अच्छा चाहिए, तो हमने बार बार किया तो देखो एक बार फिर आ गया, फिर आ गया, फिर आ गया, तो हमने जब बार बार किया तो हमें 490 वैल्यू मिली। तो वही है कि precision को हम बार बार करके और रिपीटेड वैल्यू करके हम निकाल सकते हैं। तो वही है near to true value, near to repeated value. अब ये हमारे थोड़े शॉर्ट में ही है, बाकी सिलेबस वाला तो आपको मिल ही जाएगा, तो आप कर सकते हो। अब हमारे कुछ क्वेश्चन बनते हैं यहाँ पे, preparation, discuss the preparation and standardization of potassium permanganate, oxalic acid और sodium hydroxide. अब देखो सिंपली आपको बताऊं तो ये क्वेश्चन हमारे बदल बदल के आते हैं, क्योंकि भाई हर बार, क्योंकि ढेर सारे हमारे पास यहाँ पे जो भी कंपाउंड होते हैं तो आपको किसी की भी preparation या standardization निकालने के लिए आ सकता है। और इसमें बेसिकली कई बार होता है कि आपको किसी की मोलरिटी आ जाए, किसी की मोललिटी आ जाए। अब ये मोलरिटी मोललिटी मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बता दिया था जब मैंने यहाँ पे, तो आप ये मत कहना कि सर निकालना कैसे है, कैलकुलेट कैसे करना है। मोलरिटी के बारे में यहाँ पे कहाँ चला गया, ये रहा। तो मोलरिटी के बारे में मैंने आपको पहले ही बता दिया किस तरह निकालने हैं, मोल कैसे निकालने हैं। 0.6 हमने एक एग्जाम्पल भी देखा था, तो उसको अब भाई मैंने आपसे एक पूछा भी है कि उसको जब हम पूरा कैलकुलेट करेंगे तो उसकी मोलरिटी क्या निकल के आएगी, तो ये कमेंट करके आप बताना भी। अब इसमें क्या होता है कि जैसे हमें जब, ये जब हम यहाँ पे टाइट्रेशन कर रहे थे ना, तो ये जो है ना इसको आपको खुद बनाना होता है, यानी कि आपसे सर बोलेंगे। अब देखो मैं आपसे एक बात कहूँगा, देखो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो है तो इसमें थोड़ा टाइम का शॉर्टेज रहता है, ये जितनी छोटी बने तो जो लॉन्ग हमारी सिलेबस वाली वीडियो है उसमें ये वाले जो टॉपिक है कि आपको कैसे कैलकुलेट करना है, कैसे निकालना है, वो डिटेल्स में वहाँ डिस्कस किया है, वहाँ जाके देखोगे आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, ठीक है। अब चलो फिर भी समझते हैं यहाँ। तो पहले हमारा आता है potassium permanganate वाला। तो potassium permanganate जो है ना वो एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, और आपसे बोला क्या जाएगा कि मान लो इसको आपको वो करना है, यहाँ पे आपको डालना है, तो आपसे बोला जाएगा कि टाइट्रेशन करो, और आप इसके लिए क्या करो कि कोई भी आपको वैल्यू बोल देगी कि 0.1 या 0. पॉइंट, जैसे यहाँ है 0.02 एम मोलर को क्या करना है आपको मोलर के एम एन ओ फोर को प्रिपेयर करना है और स्टैंड करना है। तो आप यहाँ पे पूरा इसको तैयार करोगे तो कैसे करोगे, वही बातें होती हैं। तो के एम एन ओ फोर का हमारा मॉलिकुलर फार्मूला ये होता है, मॉलिकुलर फार्मूला ये हो गया और मॉलिकुलर वेट होता है 158 ग्राम और इसका फार्मूला ये बना होता है। अब यहाँ पर अगर नॉर्मल देखोगे जब इसको प्रिपेयर करेंगे तो वन, वन मोलर के लिए क्या है कि 158 ग्राम हम थाउजेंड एम एल में ऐड करते हैं। ये हमारा पूरा वन मोलर के लिए है, क्योंकि जो इसका वेट होता है ना वो किस तरह होता है, अगर आप ध्यान दोगे 158 ग्राम पर मोल, आप कभी भी इसका मॉलिकुलर वेट देखोगे इस तरह लिखा हुआ मिलता है। इसका मतलब क्या है कि आपको एक मोल के अंदर पाँच सौ, अ, वन फिफ्टी एट ग्राम आपको जो के एम एन ओ फोर है वो डिजोल्व करना है। तो वही आपके सामने एक वैल्यू तो ऑलरेडी कि आपको वन मोलर के लिए one, one fifty eight gram add करना है और ये आपका थाउजेंड एम एल यानी कि सिंपल होता है वन लीटर के लिए होता है जो हमारा मोलरिटी होता है, सिंपल फंडा है। अब क्या है कि आपको जीरो पॉइंट जीरो टू के लिए निकालना है, तो जब एक मोलर के लिए इतना है तो जीरो पॉइंट जीरो टू मोलर के लिए क्या होगा कि आप इसको इसको मल्टीप्लाई कर दोगे, तो जब आप इसके लिए निकालोगे तो लगभग थ्री पॉइंट टू से थ्री पॉइंट फाइव अप्रॉक्स, और इसको आप सिंपल देखा जाएगा तो आप लगभग क्या करोगे साढ़े तीन ग्राम के करीब आप के एम एन ओ फोर ले लोगे और उसको थाउजेंड एम एल वाटर में ऐड कर दोगे तो आपका जो, अ, सॉल्यूशन बन जाएगा वो बन जाएगा जीरो पॉइंट जीरो टू एम। अब ये बहुत सिंपल है, देखो ये एक वैल्यू है। अब मान लो ये वन मोलर के लिए था, आपको क्या है सिंपल जीरो पॉइंट वन के लिए निकालना होता है, तो जीरो पॉइंट वन मोलर के लिए निकालने के लिए क्या करना है, इसमें जीरो पॉइंट वन का ऐड कर दोगे, तो जब जीरो पॉइंट वन का ऐड करोगे तो यहाँ एक ऐड कर दोगे तो लगभग आपको पंद्रह पॉइंट आठ ग्राम मतलब के एम एन ओ फोर लेना पड़ता है और उसको आपको थाउजेंड एम एल में ऐड करोगे तभी आपका बन जाता है। अब कई बार क्या होता है कि आपको थाउजेंड की जगह सिर्फ सौ एम एल में बनाना है, तो सौ के और कर दोगे तो आप सिर्फ वन पॉइंट फाइव एट ग्राम को लेकर सौ एम एल में ऐड कर दोगे आपका बन जाएगा। तो ये सब आप जब लैब में जाओगे ना बहुत ईजी है, आप बनाने करोगे धीरे धीरे आएगा। और एक बार अगर आप इसमें घुसते नहीं हो, यानी कि आप लैब में ट्राई नहीं मारते हो कि मैं कोशिश करता हूँ बनाने की, तब तक आप इसमें कुछ नहीं कर सकते। तो आपको जाके ट्राई करना पड़ेगा। कैलकुलेशन बहुत सिंपल है, बाकी लैब वाले सर भी आपको वहाँ पे करके ऑनलाइन दिखा देंगे। अब इसी तरह अगर आपको जीरो पॉइंट वन, अ, एन का बनाना है तो देखो वन जो नॉर्मेलिटी है ना उसका और इसका भी सेम होता है, इसलिए क्योंकि ये जो है ना के एन ओ फोर, इसमें अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक पॉजिटिव है एक निगेटिव है, यानी कि इसका जो न्यूट्रल निकलता है, जो अगर मैं आपको नॉर्मेलिटी का सिंपल दिखाऊं तो नॉर्मेलिटी में जो हमारा ग्राम इक्विवेलेंट था वो मॉलिक्यूलर वेट अपन नीचे एसिड बेस था, तो के एम एन ओ फोर में भी यहाँ पे वन निकलती है, तो मॉलिक्यूलर वेट आपका सेम रहेगा वन फिफ्टी एट और इसका जो नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट है वो भी आपका सेम निकल के आएगा वन फिफ्टी एट पॉइंट ये, तो इसके लिए भी आपका ये लगभग सेम रहेगा। तो वही है कि अगर आपको जीरो पॉइंट वन के लिए चाहिए तो थ्री पॉइंट टू ग्राम के अप्रॉक्स आपको इसकी जरूरत पड़ेगी। potassium permanganate को आप हज़ार एम एल में ऐड कर दो। अब हम बात करते हैं अपने Oxalic acid के बारे में, तो इसको भी सेम उसी तरह आपको निकालना है जैसे वो निकाला था, जैसे इसका ये हमारा पूरा फॉर्मूला होता है, इसको इस तरह बनाते हैं और इसका मॉलिक्यूलर वेट हमारा 126 ग्राम पर मोल होता है, यानी कि एक मोल में हमारा 126 ग्राम हम डिजोल्व करते हैं थाउजेंड एम एल में। तो अगर हमें 0.1 के लिए चाहिए तो बस इसका मल्टीप्लाई हम इस पूरे में कर देंगे तो एक पॉइंट इधर आएगा, तो बारह पॉइंट सिक्स ग्राम हमें Oxalic acid हज़ार एम एल में ऐड करेंगे तो हमारा बन जाएगा जीरो पॉइंट वन। अब इसमें जितना बनाना है, जीरो पॉइंट टू बनाना है, जीरो पॉइंट सिक्स बनाना है, आपको बस इसमें मल्टीप्लाई करना है, आपका आंसर आ जाएगा। और नंबर ऑफ मोल्स हमारा इतना होता है, एक मोल के अंदर 126 ग्राम होता है। अब इसको 0.1 एन को करना होगा, तो देखो नॉर्मेलिटी के लिए थोड़ा अलग है क्योंकि Oxalic acid में आपकी बेसिसिटी पाई जाती है। अब मतलब देखो इसमें क्या फंडा होता है पता है, जैसे एसिड हमारा, तो एसिड के लिए जो नॉर्मेलिटी हमने यहाँ देखी थी, इसमें कंफ्यूज मत हो जाना कभी, बोलोगे सर ये कहाँ से आ गया। तो जैसे ये जो हमारी नॉर्मेलिटी है यहाँ पे दिख रही होगी। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो अगर कोई एसिड है, यानी कि मान लो Oxalic acid हो गया, कार्बोक्सिलिक एसिड हो गया, तो उसके लिए आपको बेसिसिटी की वैल्यू यहाँ पे यूज करनी पड़ेगी। और जो हमारे बेसिड होते हैं, बेस हो गए जैसे N A C L, N A O H हो गया, सॉरी एन ए सी एल तो साल्ट है, जो एन ए ओ एच हो गया, sodium hydroxide हो गया, उसके लिए आपको एसिडिटी की वैल्यू यहाँ पे लिखनी पड़ती है। तो इसीलिए यहाँ पे क्या है कि जो हमारा ये Oxalic acid है ना, इसकी बेसिसिटी आपको लिखनी पड़ेगी। तो यहाँ पे क्या है कि पहले हम नॉर्मेलिटी निकालेंगे तो क्या है number of gram equivalent upon volume of solution in litre. तो हमें ग्राम इक्विवेलेंट के लिए क्या है कि मॉलिकुलर वेट चाहिए और उसकी बेसिसिटी चाहिए। तो मॉलिकुलर वेट हमारा 126 ग्राम होता है और इसकी बेसिसिटी हमारी 2 होती है। तो जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे 63 ग्राम पर मोल निकल के आएगा। अब इसके अकॉर्डिंग हमें क्या पता चल रहा है कि एक मोल के अंदर हमारा तिरसठ ग्राम होगा, तो वन, वन नॉर्मल में हमारा तिरसठ ग्राम होता है। अब हमें निकालना कितने का है, 0.1 का, तो 0.1 का आप इसमें मल्टीप्लाई कर दोगे तो 0.1 एन का होगा, डिजोल्व करना पड़ेगा आपको, इसका मल्टीप्लाई कर 0.1 आपका 6.3 निकल के आएगा। तो अगर आपको 0.1 नॉर्मल का बनाना है नॉर्मेलिटी का, तो आपको 6.3 ग्राम Oxalic acid को 1000 एम एल में ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। बाकी स्टैंडर्ड अगर कोई स्टैंडर्ड है primary तो आपको उसकी standardization करने की जरूरत नहीं होती क्योंकि वो प्रॉपर होता है। Then हमारी बारी आती है sodium hydroxide की, तो इसका 40 होता है, ये फॉर्मूला होता है। अब इसका 0.1 एम को अगर हमें प्रिपेयर करना है तो सिंपली हम क्या करेंगे, 1 मोलर यहाँ पे। अब एक चीज़ अगर आप नोटिस कर रहे होगे तो ये एम हमारी मोलैरिटी है और एन हमारी यहाँ पे नॉर्मेलिटी होती है, सिंपल सा फंडा है ना। अब अगर कभी आपके सामने इनकी जगह ये आता है कि आपको मोलैरिटी निकालनी है एनओएच की, तो आपको कंफ्यूज नहीं होता है क्योंकि मोलैरिटी इसी तरह आप निकाल सकते हो क्योंकि ये मोलैरिटी तो है। तो यहाँ पे zero point one N O H है तो एनओएच में वन एम में चालीस ग्राम होता है, सिंपल है। तो जीरो पॉइंट वन में हम इसको मतलब इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो चालीस से चार ग्राम आ जाएगा, तो चार ग्राम अप्रॉक्स आपको एनओएच ऐड करना पड़ेगा थाउजेंड एम एल के लिए। अब इसको स्टैंडर्डाइज करना है, तो अगर आपको स्टैंडर्डाइज करना है तो इसको टाइट्रेशन आपको करानी पड़ेगी पोटेशियम बाइथैलेट के साथ में, और फिनोप्थिलीन आपको इंडिकेटर यूज करना पड़ेगा जो कलर चेंज को इंडिकेट करेगा। और यहाँ पे क्या होगा, जो आपका पिंक कलर जैसी शो हो जाएगा, आपको समझ आएगा कि आपका एंड पॉइंट आ चुका है। अब ये आपको रिपीट करना है दो तीन बार और simple weight in gram of potassium phthalate into ये फॉर्मूला आप यूज करोगे निकल आएगा। तो ये थोड़ा प्रैक्टिकली हो गया, यहाँ मैं आपको लैब वगैरह में कभी होगा तो मौका बता, कभी इसके भी बात करेंगे, बाकी आप इसको कर सकते हो। बाकी जीरो पॉइंट वन एन बनाना है तो भाई सिंपल सा बंदा है कि एक एन में चालीस ग्राम होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि जो ग्राम इक्विवेलेंट है एनओएच का वो हमारा वन निकल के आता है, क्योंकि N A plus O H negative, इसमें कोई चार्ज नहीं है तो ये हमारा वन आ जाता है। और इसके लिए जीरो पॉइंट वन के लिए चालीस को चार ग्राम एनओएच आपको ऐड करना पड़ेगा, लगभग सेम ही हमारा आ जाता है। और इसको स्टैंडर्डाइज करने के लिए फॉर्मूला हमारा होता है N one V one equal to N two V two. ये थोड़ा डिटेल्स में देख लेना, तो टाइट्रेशन जब zero point one N oxalic acid की कराते हैं पाँच एम एल, तो ये पूरा करके देख लेना, एंड में आपको अच्छे से समझ आएगा, ठीक है। तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में शॉर्ट में आ गए होंगे। तो हमने अपने सारे के सारे क्वेश्चन लगभग यहाँ पे देख लिए। अब एक आखिरी बात कर लेते हैं सिग्निफिकेंट फिगर के बारे में, क्योंकि ये क्वेश्चन भी देखा गया कि कई बार आ जाता है। अब ये एक्चुअल में होते क्या हैं, तो इसको डिफाइन तो सिंपल ऐसे करना है, जैसे जो भी आप रिजल्ट वगैरह लेके आ रहे हो ना ऑब्जर्वेशन के बाद, तो उनको एक्सप्रेस करने के लिए जिन वर्डिंग का यूज़ कर रहे हो उन्हीं को हम यहाँ पे सिग्निफिकेंट फिगर बोलते हैं। अब जैसे हमारे यहाँ पे जब हम इसको कैलकुलेट कर रहे थे तो ये भी हमारे क्या थे, सिग्निफिकेंट फिगर थे जो ये आ रहे थे हमारे रिजल्ट वगैरह जो थे। अब ये जो हमारे हैं ना, ये मेनली हमारे डेसिमल सिस्टम पे मतलब पूरे के पूरे बेस्ड होते हैं। अब ये कैसे क्या होते हैं ना, इनका रूल हम समझ लेते हैं। अब जैसे एग्जांपल मान लो 2000 है, 2.0, 2.00 है। अब इसमें क्या होता है ना कि ये जे है, इसमें जो सिग्निफिकेंट फिगर है सिर्फ एक माना जाएगा, यानी कि आप बोलोगे इसकी वैल्यू है, लेकिन यहाँ पे ऐसा ही चलता है, वो हिसाब है हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। तो सिग्निफिकेंट फिगर का यही है कि हम इसको एक ही मानेंगे, बल्कि इनको हम दो मान देंगे, क्योंकि पॉइंट लग गया तो इस, क्योंकि ये हमारे एक डेसिमल सिस्टम पे बेस्ड होता है, इसलिए यहाँ पे पॉइंट डेसिमल की वैल्यू होती है, तो यहाँ पे हमारे दो होंगे और यहाँ पे हमारे तीन होंगे। तो ये इसी का होता है। अब इसके रूल के बारे में अगर बात करें तो जितने भी हमारे नॉन जीरो डिजिट हैं, यानी कि जिनमें जीरो प्रेजेंट नहीं है, वो सारे के सारे हमारे सिग्निफिकेंट फिगर माने जाएंगे। यानी कि अगर देखा जाए तो इसमें हमारे तीन हैं, इसमें भी हमारे तीन हैं, इसमें भी हमारे तीन हैं, क्योंकि इनमें कोई जीरो वगैरह नहीं है, तो ये हमारे सिग्निफिकेंट हो गए। दूसरा क्या है कि अगर कोई हमारे नॉन जीरो वाले सब्सटेंस हैं, उनके बीच में अगर कोई जीरो आता है तो उसको भी हम यहाँ पे सिग्निफिकेंट ही मानेंगे। जैसे हमारा वन जीरो जीरो वन हो गया, तो इन दोनों के बीच में है तो ये भी हमारे एक सिग्निफिकेंट है, इन दोनों के बीच में ये भी सिग्निफिकेंट है और ये भी हमारा सिग्निफिकेंट है। तो यहाँ पे हमारे चार, यहाँ चार और यहाँ पे तीन हमारे आएंगे। देन हमारे यहाँ पे आता है कि all leading zero are non significant, यानी कि जो जीरो हमारे किसी भी नंबर से पहले आ रहे हैं, बीच में नहीं पहले आ रहे हैं, तो वो हमारे मतलब काउंट नहीं किए जाएंगे। जैसे यहाँ पे हमारे तीन है, लेकिन यहाँ पे ये दोनों काउंट नहीं किए जाएंगे तो सिर्फ एक है, यहाँ पे ये तीन काउंट नहीं किए जाएंगे तो हमारे सिर्फ यहाँ पे दो आते हैं। ये हो गया। इसके बाद क्या है, जो ट्रेलिंग जीरो, ट्रेलिंग होता है बाहर का, देखो लीडिंग जीरो आगे के, ट्रेलिंग जीरो बाहर के होते हैं, जैसे ट्रेल है तो ट्रेलिंग जीरो में अगर कोई नंबर हमारा पॉइंट कंटेन करता है, यानी कि उसमें डेसिमल है, और अगर डेसिमल के बाद जीरो आते तो आप उसको काउंट करोगे। जैसे ये हमारा इसमें पाँच है, इसमें हमारे चार हैं, इसमें हमारे तीन है, लेकिन अगर यहाँ पे कोई नंबर नहीं है, जैसे मैं सिंपली अगर यहाँ पे दो हज़ार लिख देता हूँ तो इसमें सिर्फ हमारा एक सिग्निफिकेंट फिगर होगा। तो ये थोड़ा आप समझ गए होंगे कि पॉइंट के बाद वाले को काउंट कर रहे हैं, उससे पहले के काउंट नहीं कर रहे हैं। और राउंडिंग ऑफ में यहाँ सिंपल देखा गया है, अब जैसे मान लो ये हमारा नंबर है, तो यहाँ पे अगर हमें इसको छोटा करना है तो हम क्या करेंगे, जो आखिरी वाला नंबर है अगर वो हमारा पाँच से ऊपर है तब हम इसको बड़ा कर देंगे। जैसे मान लो ये छः है तो हम इसको राउंड ऑफ करके क्या कर देंगे, टू पॉइंट फोर सिक्स कर देंगे। पाँच की जगह इसको हमने बढ़ा दिया क्योंकि एक बड़ा था। अब अगर यही मान लो कि ये छोटा था हमारा, तो हम इसको क्या करेंगे, टू पॉइंट फाइव ही रहने देंगे क्योंकि ये हमारा छोटा था। तो अगर पाँच से ऊपर है तो इसको बढ़ा देंगे, अगर छोटा है तो उतना सेम रहने देंगे या कम कर देंगे। तो इस तरह हमारा राउंडिंग ऑफ चलता है। और आखिरी में क्या है कि जो हमारे इस तरह के नंबर आपने देखे होंगे ten to the power four, ten to the power six, इन सबको हम यहाँ पे काउंट नहीं करते हैं, तो इनको सिग्निफिकेंट नहीं जोड़ेंगे। जैसे इसमें हमारे ये सिर्फ दो होंगे, इसमें हमारे यहाँ पे दो, क्योंकि इसके बाद ये काउंट नहीं करेंगे तो इसमें दो होंगे। लेकिन इस वाले में अगर देखा जाए टू पॉइंट फाइव जीरो, तो यहाँ पे हमारे तीन आ जाएंगे, इनको हम यहाँ पे काउंट नहीं करते हैं। तो आई होप आपको सारा कुछ समझ आ गया होगा। अब भाई सारा कुछ आपके सामने है, Crash Course आप ले सकते हो ऐप पे जाके, और कोई डाउट आप कमेंट करके पूछ सकते हो एंड इसकी डेफिनेशन आप कमेंट करके ले सकते हो। बाकी भाई आपको वीडियो कैसी लगी भाई कमेंट करके जरूर बताओ। बाकी अगर कोई भी डाउट्स आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम बात करेंगे अपने यूनिट सेकंड के बारे में। तो friend thank you, take care. आप सभी लोग अपना अपनी फैमिलीज का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।